Hello everyone, welcome to Brahmi academy. नया टॉपिक शुरू करने से पहले ये दिमाग में रखना जरूरी होता है कि हमें उसके बारे में क्या-क्या चीजें पढ़नी है। जैसे कि G20, G20 कब बना, G20 कब बना, फिर क्यों बना, उसका महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है, आज के टाइम पे उसका इंपॉर्टेंस क्या है। और उसके अलावा अगर मतलब जैसे हमारा इंडिया जो था 2023 में हमारे पास अध्यक्षता थी, तो हमने क्या-क्या काम किए, तो 2023 में हमने क्या-क्या काम किए, और जब हम प्रेसिडेंट थे तो उसकी क्या मतलब निकलते हैं, सारी चीजें हम पढ़ेंगे आज। तो G20 के बारे में डिटेल आपका ये लेक्चर रहेगा, आपको पूरा अच्छे से देखना है शुरू से लास्ट तक, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये पूरी स्टोरी शुरू कहाँ से होती है। तो आपके लगभग नब्बे इक्यानवे में, उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में आपका गल्फ वॉर के टाइम पे ऑयल के प्राइसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। तो ऑयल के प्राइसेस इंक्रीज हो गए और आपको पता है मैक्सिमम कंट्रीज जो हैं आपकी एशिया की, वो सारी क्या करती हैं, इंपोर्ट, आयात करती हैं। तो उसकी वजह से उनके फॉरेन रिजर्व पे बहुत ज्यादा क्या होने लग गया, बर्डन बढ़ने लग गया, क्योंकि हमारे प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे थे, पेट्रोल डीजल क्रूड ऑयल जो है आपका उसके। तो उस टाइम पे क्या किया, थाईलैंड ने सबसे पहले अपनी करेंसी की कन्वर्टिबिलिटी बढ़ा दी। उसकी वजह से क्या हुआ, उसकी वजह से उसकी जो करेंसी थी उसका डिवैल्यूएशन हो गया। और जैसे ही एक देश पे फर्क पड़ा, उसका डिवैल्यूएशन हुआ उसकी करेंसी का, तो आसपास के जितने भी और देश थे, आपके एशियन कंट्रीज थी, वहां भी वो फर्क दिखने लग गया। और धीरे-धीरे लगभग आपके 1997-98 में एशियन जो फाइनेंशियल क्राइसिस है, जिसे हिंदी में बोलते हैं एशियाई वित्तीय संकट, ये आ गया। अब एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस आ गया तो आप मतलब एशिया के बहुत सारी जो आपकी इमर्जिंग कंट्रीज थी, जो डेवलपिंग कंट्रीज थी, वहां पे आपका फाइनेंशियल क्राइसिस आ गया। और यही कंट्रीज जो हैं वो डेवलप्ड कंट्री का सामान मंगाती हैं, इनके क्या है, कंज्यूमर हैं ये सारे। तो धीरे-धीरे जो आपके डेवलप्ड कंट्रीज थे, बड़ी-बड़ी कंट्रीज आपकी अमेरिका और जो यूरोप वाली कंट्री है, उनके भी फाइनेंशियल, अ, मतलब इकोनॉमी पे उसका क्या होने लग गया, बर्डन दिखने लग गया। तब जो आपके जी सेवन थे, जो आपकी बड़ी-बड़ी कंट्रीज थी, उन्होंने डिसाइड किया कि भाई हम अकेले अगर डिसाइड करेंगे पूरे, अ, वर्ल्ड का फाइनेंशियल सिस्टम तो वो खराब हो जाएगा। हमें जो ये इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं, जो भी आपके डेवलपिंग कंट्रीज हैं, उनको भी साथ में लेकर चलना पड़ेगा। तो यहाँ से कॉन्सेप्ट आया पहली बार 1997-98 में कि हमें जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको भी साथ लेकर चलना पड़ेगा, क्योंकि अगर इनके फाइनेंशियल सिस्टम में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो अल्टीमेटली हमारे फाइनेंशियल सिस्टम में भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जरूर आएगी, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ, एक यहाँ पे देखेंगे आप कि जितने भी ये emerging market countries were necessary for international financial system. यहाँ पे समझ में आया कि जितने भी आपकी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको भी नेसेसरी है फॉर इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम के लिए कि हम साथ लेकर चले। फिर क्या हुआ, जी सेवन जितने भी आपके कंट्रीज हैं उनके फाइनेंस आपके जो मिनिस्टर हैं उन्होंने सेटअप किया G twenty finance ministers and central bank meeting in 1999। तो जाके जो आपके जी सेवन वाले थे देश, उनके जो फाइनेंशियल मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने एक मीटिंग सेटअप करी जिसमें आपके G-20, यहाँ से आता है आपका G-20 देश, तो G-20 देशों के जितने भी फाइनेंशियल मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर, साथ ही साथ वहां के जो सेंट्रल बैंक थे, जैसे हमारे इंडिया का आरबीआई, तो वो जो सेंट्रल बैंक थे जिस जिस कंट्री के, उन सबको क्या किया, इनवाइट किया 1999 में। और फिर धीरे धीरे ये अपग्रेड हो गया किसकी तरफ, यहाँ पे हेड ऑफ स्टेट लेवल तक चला गया कि आप आज देख रहे हैं कि जब मोदी जी ने जितने भी कंट्रीज के हेड ऑफ स्टेट है उनको बुलाया था, तो फिर धीरे धीरे वो हेड ऑफ स्टेट पे मतलब इंक्रीज कर गया, अपग्रेड कर गया। उसको क्या बोलते हैं, राज्य प्रमुख, जैसे कि हमारे राज्य प्रमुख हो गए आपके मोदी जी, ऐसे ही। तो यहाँ पे बात हुई थी स्टार्ट फाइनेंशियल क्राइसिस से, एशिया में फाइनेंशियल क्राइसिस आता है, धीरे धीरे इसका इम्पैक्ट पूरे वर्ल्ड पे पड़ता है। तो आपकी जो सबसे ऊंची जी सेवन कंट्री थी, टॉप पे बैठी हुई थी, उन्होंने सोचा कि नहीं, हमें अगर पूरे इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम को साथ लेकर चलना है तो और जितनी भी इमर्जिंग कंट्रीज हैं उनको भी साथ रखना पड़ेगा। इसलिए फिर ये G-20 का कॉन्सेप्ट आता है, जहां पे पहली बार जितने आपके जी सेवन वाले फाइनेंस मिनिस्टर थे उन्होंने जो आपके G-20 देशों के, अ, फाइनेंस मिनिस्टर प्लस जो आपके सेंट्रल बैंक थे उन लोगों को बुलाया, मीटिंग करवाई। फिर ऐसा धीरे-धीरे अपग्रेड होते होते आपके स्टेट जो आपके मतलब यहाँ पे हेड ऑफ स्टेट होते हैं वो भी मिलने लग गए हैं। ठीक है, तो ये आपका बेसिक था G-20 का कि कहाँ से शुरुआत होती है। नहीं तो शुरू में तो वही जी सेवन को लग रहा था जरूरत ही नहीं है किसी की, हम बिल्कुल टॉप पे चल रहे हैं, हमारे पास इतना ज्यादा ट्रेड है, हम हमारे पास इतना ज्यादा जीडीपी है, तो किसी की जरूरत नहीं है। लेकिन वही है, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। जैसे ही एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस आया तो जी सेवन से फिर हमारा G-20 बन गया। ठीक है, फिर यहाँ पे आपका थर्ड समिट होता है 2009 में पिट्सबर्ग में। तो यहाँ पे क्या होता है, अ, मतलब यहाँ से चालू होता है आपका G-20 designated at as premier forum for international economic cooperation. अब याद रखिएगा यहाँ 2009 में जाके जब थर्ड समिट होता है तब हम बोलते हैं G-20 को इंटरनेशनल इकोनॉमिक कॉपरेशन। एक फोरम है, प्रीमियर फोरम है जिसका नाम है इंटरनेशनल इकोनॉमिक कॉपरेशन। हम शुरुआत में वैसे भी किसके लिए मिल रहे थे, फाइनेंशियल क्राइसिस को, इंटरनेशनल जो आपका फाइनेंशियल सिस्टम है उसको मेंटेन रखने के लिए। ठीक है, तो यहाँ फिर हो गया प्रीमियर फोरम के रूप में नामित किया गया G-20 को, अंतरराष्ट्रीय आर्थिक सहयोग, इंटरनेशनल इकोनॉमिक कॉपरेशन।
पहले 2010 तक क्या होता था, सेमी एनुअली होता था, मतलब हर छह महीने में होता था। 2011 से क्या होने लग गया, एक साल में होने लग गया। आप अभी देख ही रहे हैं कि हर एक साल आपका G-20 समिट होता है। तो जो 2010 तक जो है सेमी एनुअली था, मतलब छह छह महीने में मिलते थे। फाइनेंशियल सिस्टम खराब हो रखा था तो जल्दी जल्दी मिल रहे थे। फिर 2011 से वो एनुअली मिलने लग गए। आपको यहाँ पे डेट भी, ईयर भी याद रखना है, ये भी याद रखना है कि कब से हमने इंटरनेशनल इकोनॉमिक कॉपरेशन स्टार्ट किया बुलाना, कब इस्टेब्लिशमेंट ईयर हुआ। उसके साथ साथ ये भी याद रखना है कि पहली बार जब हम मिले थे तो ये नहीं था कि आपके हेड ऑफ स्टेट गए थे, जो राज्य प्रमुख होते हैं। पहली बार जब मिले थे तो finance minister plus central bank उनको बुलाया हुआ था, ठीक है। ये हो गया 2010, 10 में हमने कह दिया बस अब 6 महीने मत करो, अब हमें 11 से कर दिया कि हमें साल साल में करना है, ठीक है। तो 10 में हमने बस कर दिया, बस अब इससे ज्यादा 6 महीने नहीं हो पाएगा, इतना ज्यादा टाइम नहीं रहता हमारे पास, हर 6 महीने मीटिंग कर रहे हैं G-20 की, ठीक है। तो ये हो गया आपका G-20। फिर बात करते हैं G-20 जो है रिप्रेजेंट क्या करता है, तो ये 85% ऑफ ग्लोबल जीडीपी, वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का 85%, समझ रहे हैं कितना ज्यादा है, मतलब हमने लगभग कवर ही कर लिया पूरा का पूरा जीडीपी जितना भी है विश्व का। तो वैश्विक सरल घरेलू उत्पाद जो आपका ग्लोबल जीडीपी है उसका 85%, ये भी याद रखिएगा। क्या पता आपको 3-4 स्टेटमेंट में पूछ ले, बताइए कौन सा सत्य है कौन सा सत्य नहीं है, एक, एक दो, एक दो तीन, ऐसे करके क्वेश्चन पूछ सकता है। तो आप क्या करेंगे, इनको याद करके रखेंगे। ये रहा 85, ये 75 और ये 2/3। तो आपका जो ग्लोबल ट्रेड है, जब हम व्यापार की बात करते हैं, वैश्विक व्यापार, तो वो 75% है। जब हम पॉपुलेशन की बात करते हैं, ग्लोबल पॉपुलेशन, तो ये 2/3 है, 2/3 पॉपुलेशन है पूरे विश्व की। 85, 75, 2/3, याद रखिएगा। जो आपका जीडीपी है वो 85 है, फिर उससे कम आपका व्यापार 75 ट्रेड है, फिर 2/3 आपकी जनसंख्या है, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपके 1 2 1 2 में पूछ सकता है। फिर बात करते हैं मेंबर कंट्रीज की। मेंबर कंट्रीज कितनी है हमारी, 20 है। अभी हमने आपका जो अफ्रीकन यूनियन है उसको ऐड कर लिया है, तो जैसे ही नेक्स्ट मीटिंग होगी हमें पता चलेगा कि अब हम नाम क्या रख रहे हैं, G-20 या हमने अब G21 कर दिया है। लेकिन आपका पता है कि हमने, इंडिया ने अपने प्रयासों द्वारा अफ्रीकन यूनियन को भी G-20 में शामिल कर लिया है, ठीक है। तो आप, आपको क्या है, अब जब टॉपिक दिया हुआ है G-20, तो बात आती है कि यहाँ पे हमें G-20 देशों के नाम पता होने चाहिए या नहीं, तो बिल्कुल पता होने चाहिए। अब बात आती है कि पता कैसे करेंगे, मतलब ये इतना सारा याद कैसे करेंगे। बात तो यही है मैम कि याद नहीं होता इतना सारा। तो देखिए याद करने के तरीके होते हैं। सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, कंट्रीज वाइज याद करेंगे। अगर आपने मेरा मैप वाला नहीं देखा वीडियो तो जाकर जरूर देखिए, आपको वर्ल्ड की पूरी मैंने कंट्रीज बताई है, याद करवाया है। तो यहाँ पे आपका का, क्या करना है, कॉन्टिनेंट वाइज, महाद्वीप वाइज पढ़ना है। कॉन्टिनेंट वाइज पढ़ेंगे, जैसे कि आपका हो गया, सबसे पहले हम पढ़ते हैं आपका नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका आपका उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका में तीन देश आते हैं, कौन कौन से? एक तो आता है यूएसए, दूसरा आता है कनाडा, कनाडा, और थर्ड है आपका मैक्सिको। तो ये तीनों देश शामिल हैं, नॉर्थ अमेरिका आपका पूरा का पूरा शामिल है। फिर बात करते हैं किसकी, फिर बात करते हैं हम साउथ अमेरिका की, ठीक है। ये हो गया आपका साउथ अमेरिका। तो साउथ अमेरिका में क्या करना है आपको, साउथ अमेरिका में याद रखिएगा ए और बी शामिल है। ए फॉर अर्जेंटीना, हिंदी में भी लिख देती हूं मैं जिससे हिंदी और इंग्लिश दोनों लोगों को समझ में आए। तो ये हो गया आपका अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना, और दूसरा हो गया आपका ब्राजील। तो यहाँ पे दो ही है, ठीक है। तो अर्जेंटीना और ब्राजील ये हमने ले रखा है किसका, आपके साउथ अमेरिका वाले का। फिर बात करते हैं यूरोप की। यूरोप, तो यूरोप में सबसे पहले तो हो गया आपका पूरा का पूरा यूरोपियन यूनियन, ठीक है, यूरोपियन यूनियन जो आपका ईयू है, यूनियन, पूरा का पूरा यूरोपियन यूनियन शामिल है। फिर उसके बाद जितने भी आपकी बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं उसका नाम आप अलग से लिख सकते हैं, जैसे कि हो गया आपका फ्रांस, जर्मनी, इटली, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे आपका तुर्की भी आता है, ठीक है, अलग से शामिल है ये तुर्की। तो ये आपके अलग से जो देश शामिल हैं आप उनका नाम अलग से लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे यूके नहीं लिखा मैंने क्योंकि अभी यू ईयू का पार्ट नहीं है, तो यहाँ पे पांचवें नंबर पे लिख लीजिए यूके, ठीक है, ब्रिटेन वाला पार्ट। फिर बात आती है यूरोप। अच्छा, यूरोप में आप चाहें तो रशिया लिख सकते हैं, नहीं तो एशिया वाले पोर्शन में भी आप रशिया लिख सकते हैं। फिर बात आती है किसकी, आपके एशिया की, ठीक है, एशिया। एशिया में एक तो आपका चीन हो गया, भारत हो गया, जितनी भी बड़ी बड़ी हैं उनको आपको लिख लेना है, ठीक है। दक्षिण कोरिया हो गया, आपको पता ही है कि दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया हो गया। फिर यहाँ पे जापान हो गया। अब मुझे पता नहीं चल रहा कि आपको सामने से दिख रहा है उतना किनारे की नहीं, बहुत ही किनारे हुआ जा रहा है, यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका इंडिया, जापान, चीन, दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया, और यहाँ पे हो गया आपका इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, ठीक है। और आपका एक ऑस्ट्रेलिया वाले में चले जाएंगे तो ऑस्ट्रेलिया में आपका सिर्फ ऑस्ट्रेलिया शामिल है, ऑस्ट्रेलिया। आई होप यहाँ पे सारे देश आपके हो गए हैं। ये आपको कहाँ कॉन्टिनेंट वाइज करना है, महाद्वीप आप देखेंगे एक एक, उससे ज्यादा इजी रहेगा। अब देखिए यहाँ, अच्छा यहाँ पे एशिया में एक और चीज आपको मिलेगी, सऊदी अरब, सऊदी अरब। अब याद रखिएगा सऊदी अरब जो है वो बस शामिल है, है ना, बहरीन, कतर, कुवैत, यूएई ये सारे नहीं शामिल हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं पूरा का पूरा मैप एक बार। ये आपका यूएसए, फिर यूएसए के बाद ये चाइना, यूके, इंडिया, इंडोनेशिया, फिर European Union, Russia, Mexico, South Korea, Argentina, मैंने बताया ना ए और बी शामिल है। फिर फ्रांस, ब्राजील, साउथ को अफ्रीका, अफ्रीका में आपका साउथ अफ्रीका शामिल था और अब अफ्रीकन यूनियन शामिल हो गया है, ठीक है। तो अब अफ्रीकन यूनियन शामिल हो गया है और पहले आपका साउथ अफ्रीका बस शामिल था। फिर कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया हो गया, फिर ये नीचे आपका टर्की, फिर इटली, सऊदी अरेबिया, सऊदी अरब बस है, यहाँ पे जर्मनी और जापान। तो याद रखिएगा अब गल्फ वाली जो कंट्रीज है वहां पे सऊदी अरब वाला बस है, ठीक है। तो ये हो गया आपके G-20 कंट्रीज। आपको कंट्री में महाद्वीप, हर एक महाद्वीप का अलग अलग करेंगे तो आराम से याद हो जाएगा। अगर आपको मैप याद है वर्ल्ड लेवल का तो, नहीं याद है तो आप पहले एक बार विश्व का मैप अच्छे से देख लीजिए, अच्छे से याद कर लीजिए, उसके बाद ये बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा। वर्ल्ड मैप क्यों याद करना है, अभी आप ASEAN भी पढ़ेंगे, SAARC भी पढ़ेंगे, तो अगर आपको मैप बहुत अच्छे से याद रहेगा तो ये सारी चीजें बहुत आसानी से आपको याद हो जाएंगी, ठीक है। तो एक बार जरूर इसको याद करिएगा आपके वर्ल्ड मैप को। फिर बात करते हैं किसकी, अभी तो हमने सब बात कर ली कि G-20 आया कैसे, फिर उसके बाद स्टार्टिंग में उसका जो इंटरनेशनल इकोनॉमिक कॉपरेशन है वो कब हमने किया, थर्ड समिट में, कितने मेंबर्स हैं, अभी जो मेंबर ऐड हुआ है फिर उसके बारे में हम पढ़ेंगे। जो हमारा G-20 था, हमारे पास प्रेसिडेंसी थी 2023 की, तो भारत पहली बार प्रेसिडेंट अध्यक्ष बना था किसका, G-20 का, ठीक है। तो दो G-20 का पहला एडिशन कब से चालू हुआ था, तो ये एडिशन चालू हुआ था आपका अठारवां, अठारवां नंबर याद रखिएगा, अठारवां नंबर था जो हमारे यहाँ हुआ था 9-10 सितंबर 2023, याद रखिएगा। ये 9-10 सितंबर, सितम, हमने अपने ऊपर जितने भी सितम हुए थे सबकी बात करी थी जब हमारा G-20 समिट हुआ था, तो 9-10 सितंबर 2023 को हुआ था। कहाँ हुआ था, भारत मंडपम में। आपको भारत मंडपम भी याद रखना है अच्छे से, काफी ज्यादा फेमस था और ये आपकी नटराज की मूर्ति भी काफी ज्यादा फेमस थी, ठीक है। तो ये रहा आपका पूरा का पूरा भारत मंडपम, जहां पे 9 और 10 सितंबर को 2023, 9-10 सितंबर 2023 क्या हुआ था, हमारी G-20 की 18वीं समिट हुई थी, ठीक है। उसके अलावा बहुत सारी मीटिंग बहुत सारी चल रही थी, लेकिन ये आपकी मेन वाली हुई थी यहाँ पे भारत मंडपम में, जो कि नई दिल्ली में है। फिर थीम क्या था, थीम जरूर याद रखिएगा क्योंकि बहुत जरूरी है। थीम आपको ये हर जगह मिला होगा, आप कहीं बाहर गए होंगे घूमने, कोई भी आपने ऐसी जगह देखी होगी जहां पे G-20 का अगर लोगो लगा है तो वहां पे आपको थीम जरूर दिखी होगी, जो कि थी आपकी वसुधैव कुटुंबकम। वसुधैव कुटुंबकम मतलब क्या, यहाँ पे हमने मतलब बताया हुआ है one earth one family one future, ठीक है। तो one earth one family one future, E F F, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, ये सारी चीजें जरूरी हैं। हमारी थीम क्या थी? वसुधैव कुटुंबकम। उस वसुधैव कुटुंबकम के अंतर्गत क्या आ रहा था? E F F, one earth one family one future. हमारा एक ही अर्थ है, हमारी पूरी एक ये फैमिली है और हमारा साथ में फ्यूचर होना चाहिए। सोचिए कितनी बड़ी बात हम लेकर चल रहे थे अपनी थीम में इस बार G-20 में। फिर इसकी अध्यक्षता जो है वो हमें कब मिली थी? ऐसा होता है ना कि हमें अध्यक्षता जो है कब मिली थी, तो वो हमारी चालू हुई थी 1 दिसंबर 2022 से। तो हमें 1 दिसंबर 2022 से अध्यक्षता मिल गई थी इंडिया को, और कब तक थी? 30 नवंबर 2023 तक। ठीक है, तो ये आपकी 2023 वाली थी जो हमें मिली थी 1 दिसंबर 2022 को, जो एक साल पूरे की पूरे चलती है। कब तक चली थी? 30 नवंबर 2023 तक। हमारे जस्ट पहले जब अगर हम बात करें, यहाँ पे बात आती है फिर ट्रायोका की, यहाँ पे मैं समझाई देती हूँ। तो फिर ट्रायोका क्या होता है? ट्रायोका मतलब तीन देशों का समूह, और ये तीन देश होते कौन-कौन से हैं? ये एक ऐसा देश होता है जहां पहले आपका जो G-20 है वो मतलब ऑर्गेनाइज हो चुका है। तो यहाँ पे G-20 ऑर्गेनाइज हो चुका, यहाँ पे समिट हो चुका है, यहाँ पे हो रहा है, ठीक है, ये मतलब प्रेजेंट वाला है, हो रहा है, और ब्राजील में होगा, तो आने वाले टाइम पे होगा। तो याद रखिएगा ट्रायोका क्या कहलाता है? तीन देशों का समूह, जिसमें जिस कंट्री में पहले हो चुका है वो शामिल होता है, जिसमें हो रहा होता है वो शामिल होता है, और जिसमें होगा फ्यूचर में वो शामिल होता है। फिर बात आती है कि हम ये इतना सब कर क्यों रहे हैं, है ना, तीन तीन कंट्री का ये ट्रायोका बना के कर क्या रहे हैं। तो आप ये देखिए कि जब हम G-20 में तीन जितने भी लोग हैं जो कर चुके हैं, जो करने वाले हैं, जो करेंगे, उन देशों को इसलिए भी शामिल करते हैं कि जो आपका G-20 का एक पूरा का पूरा ऐसा मान लीजिए कि टॉपिक चल रहा है, जो थीम चल रही है कि भाई इस पे काम करना है, तो ऐसा नहीं हो कि अगर हम तीनों को शामिल नहीं करें तो इंडोनेशिया ने किसी और चीज पे काम किया, फिर अगले साल जब हम मिले तो इंडिया कुछ और ही प्रपोज कर रहा है, है ना, इंडोनेशिया से मिलता जुलता कुछ है ही नहीं, कुछ अलग ही बिल्कुल प्रपोज कर दिया उसने। तो उसकी वजह से क्या होगा, एक जो पूरी कंटिन्यूअस प्रोसेस आ रही है ना वो ब्रेक हो जाएगी। इसलिए हम क्या करते हैं, तीनों देश को एक साथ लेकर चलते हैं कि भाई इस मुद्दे पे बात चल रही थी, नेक्स्ट हम मिले, फिर हमने देखा कि उस पर हमें आ रही कितनी प्रोग्रेस हुई है, फिर नेक्स्ट में मिलेंगे तो हम उसी में आगे बढ़ते चलेंगे। ठीक है, तो इससे ये होगा कि इफेक्टिव ज्यादा होगा, इसलिए हम ट्रायोका बना के रखते हैं। फिर ट्रायोका में आपको याद रखना है कि एक हर एक कंट्री जो भी आपके अध्यक्ष होता है, तो जो भी आपका मान लीजिए अध्यक्ष होगा कंट्री, जिसके पास भी प्रेसिडेंशियलशिप होगी, ठीक है, अध्यक्ष जो आपका होगा, तो अध्यक्ष हमेशा तीन बार ट्रायोका में शामिल होगा।
कैसे कैसे? कोई भी देश मान लीजिए अगर बनने वाला है तो तीन बार शामिल होगा। एक तो तब होगा जब उसका नाम आ जाएगा कि यहाँ पे प्रेसिडेंशियलशिप होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आ गया हमारे इंडिया का नाम, तो जब इंडोनेशिया वाला ट्रायोका था इसके जस्ट पहले, तो इंडिया जो है 2022 के ट्रायोका में शामिल था, फिर 2023 में वो खुद प्रेसिडेंट था। अब ब्राजील प्रेसिडेंट है तो वो जो पहले आपका इंडिया प्रेसिडेंट था पहले, उसको भी अपने ट्रायोका में शामिल करेगा, जैसे हमने इंडोनेशिया को कर रखा था। तो फिर इंडिया 2024 वाले में भी शामिल होगा। तो आपका जो एक देश होता है जब वो नॉमिनेट होता है कि आपके यहाँ G-20 समिट होगा, तब वो क्या बनता है, तब वो ट्रायोका में शामिल होता है, ठीक है, तब वो ट्रायोका में शामिल होता है। उसके बाद जब वो नॉमिनेट होता है, ठीक है, जब उसका नाम आता है कि तुम्हारे यहाँ भाई मीटिंग रखेंगे अगले साल, उसके बाद जब वो खुद अध्यक्ष होता है तब तो ट्रायोका में शामिल होगा ही, ठीक है, तब तो ट्रायोका में शामिल होगा ही। उसके बाद जब वो किसी और को प्रेसिडेंशियलशिप अपनी दे देता है, जैसे कि इंडोनेशिया ने इंडिया को दे दी, उसके बाद भी फिर वो क्या रहता है, ट्रायोका में शामिल होता है, ठीक है, ट्रायोका में जब वो अध्यक्ष किसी और को बना देते हैं ना, पूर्व अध्यक्ष जब हो जाता है, पूर्व अध्यक्ष, ठीक है। तो ये सिंपल सी चीज आपको समझ में आई। मैं इतना डिटेलिंग में इसलिए भी बता रही हूँ क्योंकि ये छोटी-छोटी चीजें हैं और प्रीलिम्स में टॉपिक है आपका G-20, तो सीधी बात है यहाँ से ही चीजें पूछी जा सकती है, मेंस में तो है नहीं कि लिखना है। तो आपको ये छोटी-छोटी चीजें जो है कि ट्रायोका क्या है, कौन सा देश शामिल होता है, कौन सा नहीं होता है, एक देश कितनी बार ट्रायोका में शामिल होता है, तो 3 बार होता है, ठीक है, याद रखिएगा। हमारा इंडिया कब होगा, 2022, 2023, 2024। तो हमारे इंडिया के पहले G-20 समिट कहाँ हुआ था, इंडोनेशिया में हुआ था। कब हुआ था, तो 2022 वाला इंडोनेशिया में, 2023 वाला इंडिया में, अभी 2024 का होगा ब्राजील में, फिर उसके बाद 2025 का होगा आपके साउथ अफ्रीका में, ठीक है। यहाँ पे ये पहली बार हुआ, याद रखिएगा, ये पहली बार हुआ जब आपके ट्रायो का, ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रायो का है, ये भी याद रखिएगा, ट्रायो का जो तीन लोगों का समूह होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये ऐसा मानिए कि 3 सालों का पूरा का पूरा डिसाइड करेंगे कि हम क्या करने वाले हैं, हमारा एम क्या होना चाहिए, लक्ष्य क्या होना चाहिए। तो जो आपका इंडोनेशिया है, उसके बाद इंडिया, उसके बाद ब्राजील, ये तीनों के तीनों आपके क्या थी, विकासशील और उभरती हुई इकोनॉमीज थी, डेवलपिंग एंड इमर्जिंग इकोनॉमीज है, इंडोनेशिया, इंडिया, ब्राजील। तो ये पहली बार हुआ था, याद रखिएगा, ये पहली बार हुआ था कि तीनों ट्रायोका में विकासशील और इमर्जिंग अर्थव्यवस्थाएं थी, ठीक है। इसके अलावा एक आपको शब्द याद रखना है, शेरपा। वैसे आपने शेरपा पढ़ा होगा नेपाल वाले इलाके में, जो कि हिमालय में चढ़ते हैं, लोगों की हेल्प करते हैं हिमालय मतलब चोटी पहुंचने में, तो ये वहां के कहलाते हैं शेरपा। वहीं से ये शब्द आया है कि ये क्या करने वाला, गाइड करने वाला, है ना, गाइड, गाइड करने वाला, हेल्प करने वाला। तो हर साल जो आपके देश होते हैं वो शेरपा अपॉइंट करते हैं, जिससे एक पूरे साल का डिसाइड हो पाए कि हमें कहाँ पे क्या करना है, कैसे करना है। एक पूरी जो जैसे हम बता रहे हैं ना कि यहाँ पे एक ऐसा मान लीजिए एक थीम है, एक लक्ष्य है जिसे हमें प्राप्त करना है, तो उसके लिए हर एक देश अपना शेरपा अपॉइंट करता है कि भाई ये देखेगा पूरा का पूरा। ऐसे ही हमारे आप मतलब यहाँ 2023 में जब हुआ था तब आपके थे अमिताभ, भारत के जो शेरपा थे, इनका भी नाम याद रखिएगा, अमिताभ कांत। ठीक है, तो ये अमिका अमिताभ कांत जी हमारे G-20 2023 के शेरपा थे। ठीक है, तो ये आपका शेरपा वर्ड क्लियर हो गया आपको। इसके अलावा ट्रायो का वर्ड आपका क्लियर हो गया है ना, ये दोनों आपको वर्ड क्लियर होने चाहिए। साथ ही साथ G-20 में कितने मेंबर हैं, अब तो G-20 ना हो के G twenty one हो गया है, अफ्रीका you African union add हो गया है, तो तो ये सारी चीजें आप याद रखिएगा। फिर बात करते हैं कि यहाँ पे हमने बात थीम क्या रखी थी, हमने किन किन चीजों पे हमें बात करना था। तो आज के आपकी जो भी चीजें हैं पूरे वर्ल्ड में आप देखेंगे तो आप किसकी बात करेंगे। अगर बात करें यहाँ पे सिक्स एजेंडा पे हमने काम किया था, six agenda priorities for the G twenty dialogue in 2023। सबसे पहला ग्रीन डेवलपमेंट, भाई सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ग्रीन डेवलपमेंट की बात तो करेंगे ही। क्लाइमेट फाइनेंस एंड लाइफ, यहाँ पे अभी मैं लाइफ को बताऊंगी। क्लाइमेट फाइनेंस, भाई हम अगर बात करना चाहते हैं क्लाइमेट चेंज की तो पैसा तो देना पड़ेगा, तो क्लाइमेट फाइनेंस हो गया। Accelerated inclusive and resilient growth, जब हम वृद्धि की बात करते हैं तो हम यहाँ पे इंक्लूसिव ग्रोथ की बात करते हैं, रिजिलियंट की बात करते हैं, एसिलरेटेड कि बिल्कुल एसिलरेट हो। उसके अलावा एसिलरेटिंग प्रोग्रेस ऑन एसडीजी, हमारा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है जिससे हम अभी काफी दूर चल रहे हैं, उसे हमें प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा, थोड़ा अपनी ग्रोथ को बढ़ाना पड़ेगा, अपनी प्रोग्रेस को एसिलरेट करना पड़ेगा। फिर technological transformation, digital public infrastructure, हमें टेक्नोलॉजी पे काफी ध्यान देना पड़ेगा, चाहे वो क्लाइमेट चेंज के लिए हो चाहे ग्रीन डेवलपमेंट के लिए हो। टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन बहुत जरूरी है। साथ ही साथ डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक के लिए हम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर ज्यादा से ज्यादा बनाएं। ये हमारा पूरे वर्ल्ड लेवल पे है, ये याद रखिएगा। ये जो आपके सिक्स एजेंडा है वर्ल्ड लेवल पे हम चल रहे हैं लेकर। फिर multilateral institutes for the twenty first century, कि हमारे पास इंस्टीट्यूशन ऐसे होने चाहिए जो अलग-अलग चीजों पे काम कर पाए। आपका यूएन हो गया, जैसे डब्ल्यू एच हो गया, डब्ल्यू टी हो गया, ऐसे ही हमें कुछ अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशन पे काम करना पड़ेगा। वुमेन लेड डेवलपमेंट आपका एक होता है डेवलपमेंट फॉर वुमेन, तो हमें होता है ना कि आपकी महिलाओं के लिए डेवलपमेंट करना है। अब यहाँ पे एक शब्द है, ये आप अपनी मेंस की कॉपी में भी लिख सकते हैं, वुमेन लेड डेवलपमेंट, मतलब वुमेन ही क्या करे, वुमेन डेवलपमेंट करे, ना कि हम वुमेन के लिए डेवलपमेंट करें। तो वुमेन लेड डेवलपमेंट होना चाहिए। ये एक शब्द आप जरूर अपने छोटी वाली जो मैंने आपको बताई थी ना कि डायरी होनी चाहिए, वहां पे लिख के इसको नोट कर लीजिएगा। ठीक है, हिंदी में देख लें, महिला सशक्तिकरण की बात की गई है, लाइफ की बात की गई है, अभी हम लाइफ का फुल फॉर्म देखेंगे, पर्यावरण के लिए जीवन शैली, समावेशी, न्याय संगत और सतत विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो सतत के साथ साथ समावेशी भी होना चाहिए, इंक्लूसिव भी होना चाहिए। स्वास्थ्य, कृषि, शिक्षा को लेकर वाणिज्य तक के क्षेत्र में डिजिटल हमें लाना है, साथ ही साथ डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना, तकनीक सक्षम विकास, हमें टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट में काम करना है। कौशल मानचित्रण, संस्कृति, पर्यटन, जलवायु, वित्त पोषण, यहाँ पे क्लाइमेट फाइनेंस की बात की गई है। चक्रीय अर्थव्यवस्था, हमारा मतलब चक्रीय मतलब आपका रिसाइकिल जिसको बोलते हैं ना, वैसी आपकी इकोनॉमी होनी चाहिए। वैश्विक खाद्य सुरक्षा, फूड हमारा सिक्योरिटी, ग्लोबल फूड सिक्योरिटी की बात करते हैं। जैसे आपको पता है वॉर हो गया यूक्रेन और रशिया का, जिसकी वजह से ग्लोबल हंगर जो है और ज्यादा बढ़ गया, भुखमरी की प्रॉब्लम आ गई, खाद्य सुरक्षा की प्रॉब्लम आ गई। तो हम यहाँ पे वैश्विक खाद्य सुरक्षा मतलब ग्लोबल फूड सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं। ऊर्जा सुरक्षा, आपकी एनर्जी सिक्योरिटी है, ग्रीन हाइड्रोजन, आपदा जोखिम में कमी, अनुकूलन, इन सारी चीजों पे बात करेंगे। अच्छा, जब टॉपिक सोचेंगे कि वर्ल्ड लेवल पे हमें क्या बात करनी चाहिए, तो आपको पता है कि यही कुछ चीजें हैं जिन्हें हमें वर्ल्ड लेवल पे रखना है। उसके अलावा विकासात्मक सहयोग, आर्थिक अपराध के विरुद्ध लड़ाई और बहुपक्षीय सुधार, मल्टीलैटरल हमें काम करना है। अच्छा, ये जो आपके टॉपिक हैं ये आपके चार ऑप्शन में आ सकते हैं कि इनमें से कौन सा है कौन सा नहीं है, लेकिन ये भी याद रखिएगा कि आपको बिल्कुल एक एक चीज याद करने की जरूरत नहीं है। जो भी आपको टॉपिक पूछेगा, जैसे यहाँ पे हमने आतंकवाद की बात नहीं करी है, तो वो एक अलग से टॉपिक दे देगा कि क्या हमने अपने एजेंडा में आतंकवाद को इंक्लूड कर रखा था, तो आप वहां पे कह देंगे कि नहीं कर रखा था। तो अगर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते हैं इस पॉइंट से कि क्या-क्या एजेंडा था हमारा, तो उसमें भी आपके ऐसा स्टेटमेंट नहीं आएगा जो बहुत ही ज्यादा मिलता जुलता हो। तो ऐसा नहीं होगा कि आपको बिल्कुल एक एक लाइन एक एक शब्द याद करना है। ओवरऑल आप कॉन्सेप्ट समझ के भी चलेंगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। फिर बात करते हैं हम, हमने अतिथि देश कौन-कौन से बुलाए हैं। आपको भी पता है कि इसमें से बहुत सारी कंट्रीज थी जो कि अभी डेवलपिंग है, इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं, लेकिन G20 में इंक्लूड नहीं है। जैसे कि आपका बांग्लादेश, मिस्र मतलब आपका इजिप्ट, ठीक है, इजिप्ट की बात कर रहे हैं, मॉरिशस की बात कर रहे हैं, नीदरलैंड, और सोचिए नीदरलैंड शामिल नहीं है, नाइजीरिया, ओमान, सिंगापुर शामिल नहीं है, स्पेन और ये आपका यूएई। इतनी बड़ी बड़ी अभी कंट्रीज हैं, इतनी बड़ी बड़ी इकोनॉमीज हैं जो कि इंक्लूड नहीं है। तो हमने इन सबको अतिथि गेस्ट के रूप में बुला रखा था, ठीक है, गेस्ट के रूप में बुला रखा था। आपको ये भी एक दो बार जरूर देखना है कि कौन कौन सी कंट्रीज हैं। अब वैसे भी आपको ये पता होना चाहिए कि जितनी भी आपकी इंपॉर्टेंट है बड़ी बड़ी, वो तो G ट्वेंटी वन में शामिल हो गई, लेकिन उसके अलावा आपका यूएई हो गया, उसके अलावा यहाँ पे सिंगापुर हो गया, ओमान हो गया, स्पेन हो गया, नाइजीरिया, नीदरलैंड, मॉरिशस, इजिप्ट, मिस्र, मिस्र, बांग्लादेश, ये जो आपके देश हैं ये भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, इनकी इकोनॉमी काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है, लेकिन इंक्लूड नहीं है, ठीक है। तो एक दो बार पढ़िएगा, यहाँ से अगर क्वेश्चन आता है तो बहुत ही ज्यादा, मतलब अफ्रीका कि कोई बहुत ही अलग कंट्री दे देगा या कोई आइलैंड कंट्री बता देगा कि वो शामिल है कि नहीं है, हमने उसे अतिथि देश में बुलाया था कि नहीं। तो अगर बाई चांस यहाँ से ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि मतलब ज़्यादा ही कठिन बनाने के चक्कर में देख दे तो एक दो बार ज़रूर आप ये देख लीजिएगा, ठीक है। वैसे अगर आपको मैप याद है तो इनसे सीधे सीधे ये आपको पता चल जाएगा कि हम किन किन बड़ी इकोनॉमीज की बात कर रहे हैं। करंट से अगर आप अपडेटेड हैं तो आपको ये सारे जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनका नाम याद करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। यूएई, स्पेन, सिंगापुर, ओमान, ये सब बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं, इकोनॉमी इनकी अच्छी खासी है, ठीक है। नेक्स्ट हो गया आपका कि हमने यहाँ पे इंडिया ने जो एक बात करी किसकी, लाइफ की। लाइफ क्या है? सतत विकास के लिए जीवन शैली। यहाँ पे है लाइफस्टाइल फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये याद रखिएगा लाइफ का फुल फॉर्म है ना। तो लाइफ हो गया आपका lifestyle for sustainable, lifestyle for sustainable development. जैसे कि मान लीजिए कि हम बहुत ज्यादा ग्रीन एनर्जी की बात करते हैं, हमने बहुत ज्यादा सोलर प्लांट लगा लिए, हमने इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर ली, लेकिन क्या मतलब निकला कि अगर आप इलेक्ट्रिसिटी घर में वेस्ट कर रहे हैं, आप फालतू में एसी चलाकर छोड़ जाते हैं, आपने फालतू में लाइट जला रखी है, तो एक तरफ तो हम क्या कर रहे हैं एनर्जी की रिसोर्सेज हम कि भैया हम ग्रीन एनर्जी डेवलप कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं बहुत ज्यादा फालतू में। तो इसके लिए ये कॉन्सेप्ट दिया हमने इस बार 2023 में कि हमें अपना जो लाइफस्टाइल है वो कैसा बनाना चाहिए जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे ध्यान दे। आपको इलेक्ट्रिसिटी बचाना है, पानी बचाना है, सारी चीजों पे हमें ध्यान देना है, ठीक है। तो लाइफस्टाइल भी अगर हम चेंज करेंगे तो सोचिए धीरे धीरे अगर आपकी सोसाइटी एक्सेप्ट करती है ऐसे लाइफस्टाइल जो कि सस्टेनेबल हो, तो हम धीरे धीरे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की तरफ जाने लगेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका लाइफ, ये जरूर याद रखिएगा। इस बार का हमारा जो है वो मेन क्या था, टारगेट लाइफस्टाइल। दूसरा टारगेट क्या है, भारत ने पहली बार voice of the global south शिखर सम्मेलन आयोजित किया। मतलब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं voice of the global south summit, ठीक है, ग्लोबल साउथ समिट। जितने भी आपके, जैसे हम पूरा वर्ल्ड मैप देखेंगे तो हम साउथ साउथ की बात करें, ग्लोबल साउथ की बात करें तो ग्लोबल साउथ समिट हमने अलग से क्या किया था, ये यहाँ पे पहली बार voice of the global south summit सम्मेलन आयोजित किया था, ठीक है, जिसमें 125 कंट्री आपकी पार्टिसिपेट कर रही थी। तो हमने G20 भी किया, साथ ही साथ यहीं पे हमने क्या कर लिया, ग्लोबल साउथ समिट भी किया, ठीक है। तो यहाँ पे उसमें कितनी कंट्रीज आई थी, 125 कंट्री आई थी, तो ये भी याद रखिएगा। उसमें क्या हुआ था, फिर नेक्स्ट हुआ आपका African Union admission into the G twenty as a permanent member. तो आपका अफ्रीकन यूनियन जो है, ऐसा नहीं कि गेस्ट मेंबर बना है या कुछ भी, परमानेंट मेंबर बन गया है, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। आपका जो G-20 में परमानेंट मेंबर बन गया है अफ्रीकन यूनियन। और जब आप करंट पढ़ेंगे, मैं अभी करंट की चीजें बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रही हूँ कि अफ्रीकन यूनियन में कितने मेंबर हैं, कौन आया था हमारे यहाँ, और मतलब जो हेड कौन है इसका, और ये सारी चीजें आप जब करंट पढ़ते हैं वहां पे भी इंक्लूड हो जाएंगी, है ना। अभी हम G-20 के मेन मुद्दे की बात कर रहे हैं कि अफ्रीकन यूनियन उसमें शामिल हो गया। अब G-20 से G21 देश हो गए हैं। अफ्रीकन यूनियन कब शामिल हुआ? जब प्रेसिडेंसी हमारे पास थी, अध्यक्षता इंडिया कर रहा था। इंडिया का मेन मेन टारगेट क्या था कि पहले भाई हम लाइफ पे बात करेंगे, दूसरा यहाँ पे हमने एक क्या किया, ग्लोबल साउथ समिट करवाया जिसमें 125 कंट्रीज थी। उसके अलावा हमने अफ्रीकन यूनियन को परमानेंट मेंबर बनवाया, ठीक है। तो ये हमारा ऐसा मान लीजिए कि अचीवमेंट थी इस बार की, इंडिया की अचीवमेंट। उसके अलावा इंडिया ने प्रपोज किया भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा, जिसको बोलते हैं IMEC। ये भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपका लाइफ इंपॉर्टेंट है, अफ्रीकन यूनियन इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही आपका IMEC इंपॉर्टेंट है, India Middle East Europe economic corridor. यहाँ पे जब हम बात करें किसकी अर्थव्यवस्था बढ़ाने की, अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव करना है, आपकी इकोनॉमी जो है सस्टेनेबल तरीके से आगे बढ़ानी है, तो हमें क्या करना है, हमें एक कॉरिडोर बनाना है। तो इंडिया ने यहाँ पे सजेस्ट किया कि हमें एक इंडिया, मिडिल ईस्ट और फिर यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाना चाहिए, तो IMEC बनाना चाहिए। उसके अलावा US, UAE, European Union, France, Italy and Germany sign a memorandum of understanding, जिसको बोलते हैं आप MOU, to establish the India Middle East Europe economic corridor. और हमने साइन भी कर दिया, मतलब इनिशिएट भी कर दिया है ये प्रोसेस आपकी जो है आपके इंडिया, मिडिल ईस्ट और यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर में, जिसमें कौन-कौन है, आपका यूएई है बीच में, मिडिल ईस्ट वाला जो हो गया, फिर यहाँ पे यूरोपियन यूनियन यूरोप की तरफ से हो गया, इसके अलावा फ्रांस और इटली ने भी कर दिया है, साथ ही साथ आपके यूएस ने भी कर दिया, ठीक है। तो इन सब के बीच एमओयू साइन हो गया है आपके IMEC के लिए। तो ये बहुत ही बड़ा कदम था, जैसे कि आपका अफ्रीकन यूनियन का शामिल होना आपके G-20 में परमानेंट मेंबर की तरह, सेम ऐसे ही ये भी इंपॉर्टेंट है IMEC India Middle East Europe corridor, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा कितने लोग अभी इन्होंने एमओयू साइन कर दिया है। आपका एक तो हो गया जर्मनी, यहाँ पे देख लीजिए कितने देश हो गए, जर्मनी, इटली, फ्रांस, यू ए, आपका ईयू हो गया 4, यूएई 5, यूएस 6, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी 6 कंट्रीज हो गई इंडिया के साथ जिन्होंने एमओयू साइन कर लिया कि हम इस पे काम बढ़ाएंगे आगे, ठीक है। तो ये इंडिया की अचीवमेंट थी G-20 समिट की। उसके अलावा फिर देख लेते हैं कि अपने मध्य प्रदेश में हमने क्या-क्या किया। मध्य प्रदेश में G-20 global governance with life value and wellbeing 16 और 17 जनवरी को हुआ था। तो यहाँ पे ग्लोबल गवर्नेंस की बात करी हमने, global governance with life value and wellbeing, ठीक है। तो एक गवर्नेंस वाली मीटिंग हुई है गवर्नेंस की, यहाँ पे global governance, global governance with life with life value and value and wellbeing. मैंने इंग्लिश में इसलिए भी नहीं याद किया क्योंकि ये इंग्लिश ही पूरा लिखा हुआ है, है ना, दे आपके देवनागरी में। तो governance with life value and wellbeing ये 16-17 जनवरी, बिल्कुल जनवरी में ही हुआ था, याद रखिएगा 16-17 जनवरी को हुआ था। कहाँ पे? भोपाल कुशाभाऊ ठाकरे कन्वेंशन सेंटर। तो एक तो आपके भोपाल में मीटिंग हुई है, है ना, G-20 की, थिंक ट्वेंटी हो गया, G-20 की। यहाँ पे हुई किसके अंतर्गत है? तो याद रखिएगा विदेश मंत्रालय भारत सरकार की संस्था जो है ये है R I S, research and information system for developing countries. तो याद रखिएगा ये आर आई एस जो आपके विदेश मंत्रालय भारत सरकार की संस्था है, तो एक ये संस्था है विदेश मंत्रालय की R I S, research and information system for developing countries. तो यहाँ डेवलपिंग कंट्रीज में हमने मतलब इस संस्था ने काम करवाया किस पे? गवर्नेंस पे। हुई कहाँ थी ये मीटिंग? आपके भोपाल में, कुशाभाऊ कन्वेंशन सेंटर। कब हुई थी? शुरू शुरू में 16-17 जनवरी, ठीक है। फिर बात करते हैं 16-17 जनवरी 2023। फिर 13 से 15 फरवरी, फरवरी में नेक्स्ट महीने 2023 में क्या हुआ? कृषि कार्यकारी समूह की प्रथम बैठक जो कि कहाँ हुई थी? ये हुई थी आपके इंदौर में, ठीक है। तो इंदौर में हुई कृषि कार्यकारी समूह की प्रथम बैठक, एग्रीकल्चर आपके वर्किंग कमेटी। तो एक हुई फरवरी में जाके, फिर हमने इंदौर में मीटिंग करी कृषि के लिए। फिर आता है 22 से 25 फरवरी, उसी में 10 दिन बाद 2023 को महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर खजुराहो में क्या हुआ आपका सांस्कृतिक, सांस्कृतिक कार्य समूह कल्चरल वर्किंग कमेटी की एक मीटिंग होती है। तो हमारे मध्य प्रदेश में कितनी मीटिंग हुई? एक तो भोपाल में हुई सबसे पहले जब हमने गवर्नेंस वेलबींग पे बात करी, फिर इंदौर में हुई, इंदौर में हुई आपके कृषि से रिलेटेड एग्रीकल्चर वर्किंग कमेटी, फिर आपके हुई खजुराहो में, खजुराहो में कौन सी हुई? ये सांस्कृतिक कार्य समूह कल्चरल आपके वर्किंग कमेटी हुई। तो ये तीन आपकी कहाँ होती हैं? मध्य प्रदेश में। कब कब होती है ये भी याद रखिएगा, एक जनवरी में होती है, दो आपकी फरवरी में होती है। भोपाल में जनवरी, फिर 13-15 फरवरी इंदौर, फिर खजुराहो 22 से 25 फरवरी, ठीक है। तो ये तीन होती हैं। उसके अलावा याद रखिएगा 200 से ज्यादा लगभग आपकी क्या होती हैं, मीटिंग्स होती हैं G-20 में, और वो लगभग पूरे देश में होती हैं, जम्मू कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, यहाँ तक कि अंडमान एंड निकोबार में भी, जो सबसे शुरू में जब हमें दिसंबर में मीटिंग करवाई थी तो सबसे शुरू वाली मीटिंग आपके अंडमान निकोबार में ही करवाई थी। हमने इस चीज पे भी ज्यादा फोकस किया कि हमारा मतलब पर्यटन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़े, इसके लिए हमने पूरे देश को शामिल कर रखा था। एमपी के आपके तीन जो है वो क्या आए थे, जिले आए थे, तीन आपके शहर आए थे, भोपाल, इंदौर और खजुराहो, जहां पे हमने मीटिंग करवाई थी। तो ये बहुत ही अच्छा हमारा पूरा का पूरा लक्ष्य था इंडिया को प्रमोट करने का, ग्रो करने का। साथ ही साथ इंडिया ने बहुत बड़े-बड़े काम भी किए। तो आपको याद क्या-क्या करना है, एक तो लाइफ याद रखना है, India Middle East economic corridor याद रखना है। उसके अलावा अफ्रीकन यूनियन हमने शामिल कराया है, वो याद रखना है। अफ्रीकन यूनियन आपका I M E C में कितने लोगों ने एमओयू साइन किया वो याद रखना है। स्टार्ट कब हुआ था G-20 वो याद रखना है। आपको ट्रायोका याद रखना है, ठीक है, ट्रायोका याद रखना है। शेरपा के बारे में याद रखना है, शेरपा। अभी इसके बाद 2024 में कौन करवाएगा उसको याद रखना है। तो ये सारी चीजें जो हैं G-20 से रिलेटेड वो आपको याद रखनी है। फिर बात आती है क्वेश्चन कैसे बनेंगे। तो मैंने बीच-बीच में आपको बहुत सारी ऐसी चीजें बता दी हैं जिससे आपको अंदाजा आराम से लग जाए कि क्वेश्चन कैसे बनने वाले हैं इसमें। और ये सारी चीजें जो मैंने लिखी हैं ना, एस्टेब्लिशमेंट ईयर, एस्टेब्लिशमेंट ईयर है ना, और उसके अलावा जो हमारा टारगेट था, टारगेट क्या है आपके किसके फॉर्म में पूछ सकता है, स्टेटमेंट के फॉर्म में। तो ये सारी चीजें आपके किसमें आ सकती है, मध्य प्रदेश से जो भी रिलेटेड है, मध्य प्रदेश वाला जो भी है आपका वो पूछा जा सकता है। तो ये सारे आपके प्रीलिम्स के क्वेश्चन होंगे। ये आपका बहुत छोटा सा टॉपिक है यूनिट 6 का। आपकी 2-3 ऑर्गेनाइजेशन है International Organisation, जिसमें आपका SAARC है, ASEAN है, G-20 है। तो हम G-20 इसके पहले देख चुके हैं। सबसे पहले बात करते हैं SAARC की। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये सारा पोर्शन जो है किसमें आ रहा है, प्रीलिम्स में आ रहा है। तो हर एक छोटा-छोटा जो आपका स्टेटमेंट है या छोटा सा आपका फैक्ट है वो प्रीलिम्स में चार ऑप्शन देके पूछ सकता है। तो सबसे पहले तो यही याद रखिए कि SAARC का क्या है, आपके फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, SAARC का फुल फॉर्म क्या है, तो ये है आपका इंग्लिश में याद रखिएगा क्योंकि ऐसे ही देवनागरी लिख के आ जाएगा। तो सबसे पहले आपका है साउथ एशियन, जो आपकी साउथ एशियन कंट्रीज हैं, है ना, तो साउथ एशियन कंट्रीज का एसोसिएशन है ये किसके लिए, for regional cooperation. Regional cooperation के लिए, आपका रीजनल समन्वय के लिए हमने एक साउथ एशियन कंट्रीज का एसोसिएशन बना रखा है। तो यहाँ पे डबल ए है, तो एक में एशियन है, एक में एसोसिएशन है, एक में रीजनल है, एक में कोऑपरेशन है। कोऑपरेट कर रहे हैं साउथ एशियन कंट्रीज आपस में। कोऑपरेशन की जगह आप कॉरपोरेशन भी आ सकता है। तो चार ऑप्शन आपको बहुत आराम से पढ़ने हैं जब आप देखेंगे फुल फॉर्म में, है ना, क्योंकि बस छोटा सा आर मिस्टेक हो सकता है, एसोसिएशन की जगह कुछ और हो गया, एप्लीकेशन लिख दिया, कुछ भी लिख दिया। तो आपको बहुत आराम से पढ़ना है। साउथ एशियन कंट्रीज हैं, उनका ये एसोसिएशन है। क्यों एसोसिएशन हमने बनाया, फॉर रीजनल कॉपरेशन, जैसे हम रीजनल उस पूरे इलाके में कॉपरेशन समन्वय मेंटेन कर पाए, ठीक है। तो ये हो गया आपका SAARC का फुल फॉर्म, अच्छे से याद रखिएगा। फिर आता है एस्टेब्लिशमेंट ईयर, ये कब एस्टेब्लिश हुआ था, तो 1985। याद रखिएगा, जब मैं आपको बताती हूँ कि 1984 आपको कैसे याद करना है, तो 1984 कैसे याद करना होता है, इंदिरा गांधी जी से। अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता है 84 हम याद करते हैं इंदिरा गांधी से, क्योंकि उस साल उनकी डेथ हुई थी। तो इंदिरा गांधी जी को पाकिस्तान बिल्कुल नहीं पसंद था, पाकिस्तान नहीं पसंद था, इसलिए हमने कभी भी उनके टाइम पे कोई भी एसोसिएशन नहीं बनाया। लेकिन जैसे ही उनकी डेथ हो जाती है 84 में, तो उसके जस्ट बाद 1985 में हम क्या बनाते हैं, एक साउथ एशियन कंट्रीज का एसोसिएशन बनाते हैं, जिसमें अपना पाकिस्तान भी शामिल था। ठीक है, तो जितनी भी साउथ एशियन कंट्रीज हैं, अभी हम उनको देखेंगे कौन कौन सी कंट्रीज हैं, सारी कंट्रीज का ये एसोसिएशन है। किस लिए? रीजनल कोऑपरेशन के लिए। याद रखिएगा, रीजनल कोऑपरेशन के लिए। फिर बात करते हैं कि बना कब था, दिसंबर में, ये भी याद रखिएगा बिल्कुल लास्ट में 1985 दिसंबर में जाके बना था। कहाँ बना था? तो पहली बार ये इनिशियली बना था आपके ढाका बांग्लादेश में। तो जैसे ही आपका बांग्लादेश बन गया, बांग्लादेश में जाके सब मिले और उन्होंने डिसाइड किया कि एक साउथ एशियन एसोसिएशन हम बनाएंगे जिससे आसपास के जितने भी देश हैं उनके बीच कोऑपरेशन बढ़ाया जा सके, उनके बीच मतलब चाहे वो सोसाइटी आपका हो, सोशल हो, कल्चरल हो, इकोनॉमिकल हो, सारा जो है वो कोऑपरेशन बढ़ाया जा सके। तो इसलिए हमने क्या किया, इनिशियली हम ढाका में मिले। ढाका कहाँ है आपके? बांग्लादेश में, जहां पे स्टेट्स जो आपकी टोटल कंट्रीज हैं या देश बोलेंगे कितने थे टोटल, सात थे। तो शुरू शुरू में सात ही थे, ये भी याद रखिएगा। आज के टाइम पे आपको आठ टोटल कंट्रीज मिलेंगी SAARC में, लेकिन जब हमने बनाया था 1985 में तो सिर्फ और सिर्फ कितनी कंट्रीज थी, सात कंट्रीज थी। ठीक है, तो सात मतलब हो गया आपका सात। कितनी कंट्री सात थी आपकी, सात कंट्री साथ लेकर आती हैं कहाँ पे, SAARC में। तो ये SAARC में सात आती हैं। फिर उसके बाद आता है सबसे लास्ट कंट्री जो है आठवीं नंबर की ऐड हुई है कब, 2007 में। तो हमने फिर सोचा, जब 2007 आया तो फिर हमने सोचा किसी और को भी साथ ले लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे 1985 में बना, तब हमारी सात कंट्री थी। फिर जो 2007 आया तो हमें लगा फिर और किसी को साथ ले लेते हैं। सात मतलब हो गया आपका साथ, तो किसको साथ लिया हमने, अफगानिस्तान को साथ लिया। ठीक है, तो हमने फिर अफगानिस्तान को साथ ले लिया। तो सबसे लास्ट में आपका थोड़ा दूर भी था अफगानिस्तान, तो सबसे लास्ट में हमने अफगानिस्तान को ऐड किया। ठीक है, अब बात आती है यहाँ पे ये पूरे जितने आठ मेंबर हैं वो आपको याद कैसे करने हैं। सीधी बात है, अगर आपको मैप याद है पूरा अच्छे से तो पूरी की पूरी कंट्रीज आपको अच्छे से याद हो जाएंगी। पहले सबसे पहले तो हो गया आपका इंडिया, ये तो हमें पता ही है। इंडिया का पड़ोसी पाकिस्तान हो गया। यहाँ दो तीन जो पड़ोसी हैं आपके, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, ये तीनों हो गए। तो ये लगातार पड़ोसी हो गए। फिर उसके नीचे आएंगे, नीचे आएंगे तो श्रीलंका मिलेगा और उसके नीचे आएंगे तो मालदीव मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे आपका मालदीव मिलेगा और ये हो गया आपका श्रीलंका। यहाँ पे बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, तो ये आपको पता ही है कि ये तीनों रहेंगे, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश। ठीक है, फिर ये हो गया आपका पाकिस्तान और ये हो गया अफगानिस्तान।
तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, यहाँ से पूरा इंडिया को रिलेट करेगा, इंडिया के आसपास जितने भी हैं ये पूरा इलाका कहलाता है साउथ एशियन आपका कंट्रीज है, ये साउथ एशियन है, ठीक है। तो आपका ये साउथ एशियन कंट्रीज हैं, साउथ एशियन कंट्रीज हैं, साउथ एशियन देश हैं आपके, ठीक है। तो साउथ एशियन मतलब आपके ये दक्षिण, दक्षिण एशिया देश है। दक्षिण एशिया में आपका आएगा अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, फिर बांग्लादेश, नीचे आएंगे तो श्रीलंका और मालदीव। तो इंडिया के आसपास के जितने भी देश हैं हमने सबका ग्रुप बनाकर इकट्ठा क्या ग्रुप बनाया, SAARC ग्रुप बनाया, ठीक है। तो ये आपको पूरे याद हो गए अच्छे से। यहाँ पे इंडिया को इमेजिन करना है, फिर नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, तीन तो ऊपर हो गए, दो नीचे हो गए, याद रखिएगा दो है नीचे, श्रीलंका है और मालदीव है, और दो इधर साइड है तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ठीक है। टोटल हो गए आपके कितने, आठ कंट्रीज हो गई है। तो आपकी आठ हो गई, स्टार्टिंग में कितनी थी, सात थी, अफगानिस्तान का ऐड हुआ है 2007 में, ठीक है। तो हम साथ साथ हैं लेकर हमने अफगानिस्तान को भी साथ चला। फिर नेक्स्ट होता है आपका number of observer in SAARC, nine observer है, हमने आठ टोटल मेंबर्स हैं, आठ टोटल देश हैं और नौ जो हैं वो ऑब्जर्वर कंट्रीज रखी हैं, मतलब जो आपके अतिथि होते हैं ना उनको बुलाते हैं और ऑब्जर्व करने के लिए सारी मीटिंग वगैरह। तो ऑब्जर्वर कंट्रीज जो है वो है आपका Australia, European Union, Iran, Japan, Mauritius, South Korea, USA, China, Myanmar. ये आपको एक बार जरूर देखना, म्यांमार हमारा पड़ोसी इसलिए हमने उसको रख लिया, यूएसए और चाइना हर चीज में आना चाहते तो हमने SAARC में भी उनको बुला लिया। साउथ कोरिया और जापान, इन दोनों से मतलब आप ध्यान रखिएगा, जापान साउथ कोरिया बिल्कुल साइड में, हमने उन दोनों को भी बुला रखा है। उसके अलावा यूरोपियन यूनियन, यूरोप से किसको बुलाना चाहिए तो यूरोपियन यूनियन को बुला लिया, अमेरिका को बुला लिया, चीन को बुला लिया। उसके अलावा हमने साउथ कोरिया जापान को बुला लिया, यहाँ पे हमारा पड़ोसी जो है म्यांमार उसको बुला लिया क्योंकि म्यांमार इसमें शामिल नहीं है तो हमने यहाँ पे म्यांमार को बुला लिया। उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया को बुला लिया, बिल्कुल लास्ट में ऑस्ट्रेलिया, हमारी ऑस्ट्रेलिया से भी अच्छी बन रही है। और ये याद रखिएगा ये ईरान एक एक्स्ट्रा बचता है आपका अरब देश, वो है आपका ईरान, ठीक है। तो ये हो गए आपकी पूरी ऑब्जर्वर कंट्रीज। नाम याद, मेंबर याद रखिएगा कितने हैं टोटल, नौ हैं। और एक दो बार आप देख जरूर लीजिएगा मैप के साथ ही यहाँ यहाँ कंट्रीज हमने ले रखी हैं। बड़ी बड़ी चीन और आपके यूएसए ले रखा है, फिर साउथ कोरिया जापान ले रखा है, हमारा पड़ोसी म्यांमार ले रखा है, उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया ले रखा है, यूरोपियन यूनियन, यूरोप से भी किसी ना किसी को लेना पड़ेगा तो यूरोपियन यूनियन ही पूरा ले लिया, ईरान ले लिया। तो ये एक बार आप देखेंगे जिस तो आपको याद रहेगा मेंबर कंट्रीज, लेकिन आपको याद होनी चाहिए कि ये पूरी की पूरी मेंबर कंट्रीज आठ जितनी भी हैं इंडिया के आसपास की, वो पूरी आपको याद होनी चाहिए।
और याद रखिएगा, आपको जो म्यांमार है, म्यांमार, उसको कंफ्यूज नहीं करना है मालदीव से, ठीक है? मालदीव से कंफ्यूज नहीं करना है। नीचे की SAARC में याद रखिएगा, जो आपका SAARC है, SAARC जो है उसमें आपका मालदीव है, है ना? नीचे की दो कंट्रीज हैं, श्रीलंका और मालदीव, म्यांमार नहीं है। म्यांमार हमने ऑब्जर्वर कंट्री में बना रखा है, उसको ऐड कर रखा है, ठीक है? तो ये कंफ्यूजन दिमाग में नहीं रखिएगा। फिर हेडक्वार्टर, मुख्यालय की बात करें, मुख्यालय कि भाई मुख्यालय तो एक होना ही चाहिए जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, जैसे डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय और आपके वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय, सेम ऐसे ही हमारे SAARC का मुख्यालय कहाँ है, तो ये है काठमांडू, नेपाल में। तो बढ़िया हमने हिमालय के चरणों में काठमांडू में हमने बना रखा है अपना हेडक्वार्टर SAARC का। आप SAARC चाहें तो जो शार्क मछली होती है उससे भी रिलेट कर सकते हैं। शार्क मछली जिसमें नौ ऑब्जर्वर हैं, आठ मेंबर हैं। उसके अलावा SAARC का मुख्यालय कहाँ है, काठमांडू, काठमांडू। तो जब भी हमें शार्क मिलती है हमें उसे काठ से मारना चाहिए या लकड़ी से मारना चाहिए, है ना? तो का शार्क वैसे भी मिलेगी तो ऐसे मार तो पाएंगे नहीं, लेकिन आप इमेजिन कर सकते हैं ऐसे मतलब काल्पनिक तरीके से कि अगर आपको शार्क मिलती है तो आपको किससे मारना है, काठ से मारना है, लकड़ी से मारना है उसको, ठीक है। करंट प्रेसिडेंट कौन है आपके, तो करंट प्रेसिडेंट है आपके गोलाम सरवर। यहाँ बांग्लादेश के हैं ये गोलाम सरवर, ठीक है, गोलाम सरवर बांग्लादेश के। Assume the office of secretary general, ये महासचिव हैं। तो अगर पूछा जाए 2023 में बने हैं, SAARC का महासचिव कौन है, तो आपके बांग्लादेश के हैं गुलाम सरवर, ठीक है, गुलाम या फिर आप कर सकते हैं इसको गुलाम, ठीक है। अगर आपको कहीं शार्क मिलती है तो फिर आपको उसका गुलाम ही बनना पड़ता है, नहीं बनेंगे तो फिर वो मतलब निपटा के चली जाएगी। तो शार्क जो है, शार्क के अभी करंट में महासचिव कौन है, या किसने, शार्क ने किसको अपना सचिव बना रखा है, तो अपने गुलाम को बना रखा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका गोलाम सरवर। और ये सारी चीजें मैं सिर्फ रिलेट करने के लिए बोल रही हूँ, कोई बिल्कुल ऑफेंसिव नहीं होगा कि मैंने गुलाम का गुलाम कर दिया ऐसे कैसे, है ना। तो ये हो गया आपका गोलाम सरवर, गुलाम बना रखा है शार्क ने अपने सचिव को, सचिव को, है ना, महासचिव को। हेडक्वार्टर हो गया आपका कहाँ, काठमांडू में। हमें शार्क को काठ से मारना है तो काठमांडू। पहली बार कहाँ मिले थे, तो ढाका में मिले थे। फिर आता है इसके मोटो की, आदर्श वाक्य क्या है इसका, तो आदर्श वाक्य है deeper integration for peace and prosperity. हम पीस की बात भी कर रहे हैं, प्रॉस्पेरिटी की बात भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे हो गया आदर्श वाक्य उसका शांति और समृद्धि के लिए गहरा एकीकरण। हमें डीप इंटीग्रेशन चाहिए, जितने भी हमें साउथ एशियन कंट्रीज हैं उनके हमें सबको लेकर चलना है, तो एक डीप इंटीग्रेशन चाहिए जिससे हम पीस प्रमोट कर पाए, जिससे हम प्रॉस्पेरिटी प्रमोट कर पाए, ठीक है। प्रॉस्पेरिटी मतलब वही समृद्धि, हम अपना व्यापार अच्छा करें एक दूसरे के साथ, उसके अलावा हम मतलब कल्चरल टाइज हमारी अच्छी हो, तो यही सारी चीजें, पीस वगैरह भी बढ़े।
फिर आता है स्पेशलाइज्ड बॉडी, याद रखिएगा ये आपका पूछ सकता है ना, SAARC का मोटो पूछ सकता है, आदर्श वाक्य क्या है, तो हमें शांति बढ़ानी है, समृद्धि बढ़ानी है, वो भी कह रहे कैसा, गहरा एकीकरण करने के साथ ही साथ, गहरा एकीकरण होगा तो शांति भी होगी और हमारी समृद्धि भी होगी, ठीक है, शांति समृद्धि गहरा एकीकरण। फिर बात करते हैं स्पेशलाइज्ड बॉडी की कि कौन कौन से विशिष्ट निकाय हैं SAARC के। SAARC ने बहुत सारी स्पेशलाइज्ड बॉडी बना रखी है, ये आपको चारों के चारों याद करनी है उसके हेडक्वार्टर के साथ। जैसे कि दक्षिण एशियाई विश्वविद्यालय जो है वो इंडिया में है, तो यूनिवर्सिटी हमने इंडिया में बना रखी है, साउथ एशियन एक यूनिवर्सिटी है जो हमने इंडिया में बना रखी है। उसके बाद South Asian Regional Standard Organisation S A R S O, ठीक है, सरसों, वैसे देखा जाए तो सरसों, सरसों कहाँ हो रही है सबसे ज्यादा, तो सरसों हो रही है ढाका, बांग्लादेश में। तो सरसों मतलब दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय मानक संगठन सरसों ढाका। अब ये मानक संगठन हमने क्यों बना रखा है, इसका बेस्ट एग्जांपल इससे है कि आप जो जूते पहनते हो तो उसमें आता है ना यूएस स्टैंडर्ड, यूके स्टैंडर्ड, आप कभी ये नहीं देखेंगे कि इंडियन स्टैंडर्ड लिखा हुआ है, इसलिए आपके मतलब जो पैर हैं उस शेप के वो बन के नहीं आते, इसलिए जब वो खराब होते हैं तो आगे वाले साइड से होते हैं, क्योंकि इंडियन का जो स्टैंडर्ड है या इंडियन का जो पैरों की बनावट है वो आगे साइड से थोड़ा चौड़ी है। तो इसकी वजह से क्या होता है आपके मतलब जो हम जूते पहन रहे हैं, अब थोड़े टाइम से अभी क्या हुआ चेंज हुआ है, लेकिन अभी तक जो हम जूते पहन रहे थे वो क्या थे, यूके स्टैंडर्ड या यूएसए स्टैंडर्ड थे। तो ऐसे ही ये स्टैंडर्ड मतलब मिलाने के लिए, जैसे आपके कस्टमर के बीच ज़्यादा डिमांड हो, व्यापार बहुत अच्छा हो, मानक स्टैंडर्ड हम यहाँ पे क्या करते हैं, उसके लिए हमने ढाका में, ढाका, वैसे भी सरसों जो है कहाँ हो रही है आपकी, ढाका में। आप ऐसे भी रिलेट कर सकते हैं कि आपको सरसों सबसे ज्यादा ढाका में हो रही है, जो आपका मानक संगठन है वो कहाँ है, ढाका में, स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो मानक संगठन आपका जो सरसों है, मानक जो सरसों है उसका मानक संगठन कहाँ पे है, ढाका में, ठीक है। तो सरसों हो गया आपका S A R S O. अच्छा ये शॉर्ट फॉर्म भी अगर पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने S A R S O बताया। सरसों, सरसों में क्या है, हम मानक संगठन बना रहे हैं, स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन है ये हमारा, है कहाँ पे, ढाका में। उसके बाद SAARC डेवलपमेंट फंड, SAARC के डेवलपमेंट के लिए फंड भी चाहिए, एस डी एफ, जैसे हम क्लाइमेट डेवलपमेंट फंड या सस्टेनेबल डेवलपमेंट फंड की बात करें, सेम ऐसे ही SAARC डेवलपमेंट फंड है जो कि हेडक्वार्टर कहाँ पे है, भूटान में। फंड वगैरह का काम हमने, फंड कोष वगैरह का काम हमने किसको दे रखा है, भूटान को दे रखा है। भूटान हमारा सिंपल सा मतलब देश है, बहुत ज्यादा तीन पांच नहीं करता है, तो इसलिए हमने कोष वाला काम भूटान को दे रखा है। पढ़ाई लिखाई वाले में इंडिया अच्छा है सबसे आगे, बहुत पुराने टाइम से बहुत अच्छा है, नालंदा विश्वविद्यालय, ये सारी चीजें, तो हमने क्या कर रखा है, विश्वविद्यालय हमने इंडिया में ही बना रखा है। साथ ही साथ SAARC आर्बिट्रेशन काउंसिल जो आपका S A R C O है, सरको, एक तो हो गया सरसों, एक हो गया सरको। सरको यार थोड़ा उधर बैठो, बोलते हैं ना बघेलखंडी में सरको। तो सरको क्या है आपका? SAARC मध्यस्थता परिषद, जो कि कहाँ पे है? पाकिस्तान में। सीधी बात है, मध्यस्थता हमें किसने कर, किससे करनी पड़ेगी? हमारी नेपाल से ठीक ठाक बन रही है, भूटान से बन रही है, बांग्लादेश, श्रीलंका, हमारी बन किससे नहीं रही? हमारी बन नहीं रही पाकिस्तान से। तो हमें मध्यस्थता की जरूरत किससे पड़ेगी? पाकिस्तान से। तो इसीलिए हमने सरको, सरको की कहाँ स्टैब्लिश किया है? आपके मध्यस्थता जो परिषद है वो कहाँ स्टैब्लिश की है? पाकिस्तान में। तो हम पाकिस्तान वाले को बोल रहे हैं चलो सर को यार थोड़ा बैठने दो, जगह दे दो, ठीक है। तो ये हो गया आपका एस ए यू। सबसे पहले यूनिवर्सिटी इंडिया में है, मानक स्टैंडर्ड आपके कहाँ है? ढाका में। ढाका में हमने सरसों लगा रखी है। उसके अलावा फंड की बात करते हैं तो कोष किसको हम देंगे? भूटान को, सीधा साधा सा आदमी। उसके बाद हमारा हो गया सरको। हम सरको किसको बोल रहे हैं? पाकिस्तान को, कि थोड़ा सरको यार तुम भी आगे बढ़ो, है ना। तो सरको हम बोल रहे हैं पाकिस्तान को, क्योंकि मध्यस्थता की जरूरत हमें पाकिस्तान के साथ पड़ती है। ये चारों अच्छे से याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, पूछे जा सकते हैं। मोटो पूछा जा सकता है जो आदर्श वाक्य है। उसके अलावा जब हम सिग्निफिकेंस की बात करें, सिग्निफिकेंस देखिए इसका जो महत्व है कितना ज्यादा था। विश्व का लगभग तीन परसेंट क्षेत्रफल है, लेकिन विश्व की लगभग 21 परसेंट जनसंख्या है। आप समझ रहे हैं 21 परसेंट जनसंख्या कितनी ज्यादा होती है, पांचवा छठवां व्यक्ति आपको इस इलाके का मिल जाएगा। तो ये हो गई आपकी 21 परसेंट जनसंख्या है, है सिर्फ तीन परसेंट एरिया। जब क्षेत्रफल देखेंगे तो सिर्फ तीन परसेंट है, लेकिन पॉपुलेशन आपकी कितनी ज्यादा गुना है, इक्कीस परसेंट है। विश्व का सबसे घनी आबादी वाला क्षेत्र है ये पूरा का पूरा। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, सारा बहुत ज्यादा क्या है आपके घनी आबादी वाला क्षेत्र है। साथ ही साथ यहाँ पे वैश्विक अर्थव्यवस्था का तीन दशमलव आठ प्रतिशत लगभग 2.9 ट्रिलियन डॉलर जो है वो उपजाऊ क्षेत्र है, इतना ज्यादा। मतलब आप सोचिए कि हमने एक बहुत उपजाऊ क्षेत्र के जितने भी देश हैं उनको कलेक्ट करके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया। अगर यहाँ पे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो जाता है, एफटीए हो जाता, जो हमने पढ़ा है भारत की विदेशी व्यापार की नीतियों में, तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो जाता तो सोचिए कितना ज्यादा फायदा होता आसपास की कंट्रीज को और स्पेशली हमें, क्योंकि इन सब कंट्रीज में सबसे ज्यादा जो प्रोडक्शन है वो हम कर रहे हैं, है ना, इंडिया कर रहा है। तो ये अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो जाता साइन, तो हम कितना ज्यादा लाभ कमाते इस चीज से। हमारे इकोनॉमिक टाइज बहुत अच्छे होते हैं, हमारे कल्चरल और सोसाइटल सोसाइटी वाले जो टाइज हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये बहुत जो इलाका है ये बहुत ज्यादा फर्टाइल इलाका है। यहाँ आपको खाद वाली जैसे फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है वो सारी सॉल्व की जा सकती है, आपस में कॉपरेशन डेवलप करके बहुत सारी चीजें हैंडल की जा सकती है। और क्योंकि यहाँ पे 21 परसेंट आबादी है इसलिए इनको कॉपरेट भी बहुत अच्छा करना चाहिए। क्लाइमेट चेंज आएगा, उसके अलावा ग्लोबल वार्मिंग है, इन सब चीजों से आपके कृषि में फर्क पड़ेगा। तो आपकी जो पॉपुलेशन है इक्कीस परसेंट तो इसी इलाके में है। तो जितने भी आपके हेड ऑफ स्टेट हैं, जितने भी राज प्रमुख हैं, उनको आपस में मिलके बात करनी चाहिए, जिससे इस चीज में बहुत अच्छा कदम उठाया जा सके।
तो इसलिए ये आपका SAARC जो पूरा ऑर्गेनाइजेशन है वो बनाया गया था, है ना। लेकिन आपको भी पता है कि पाकिस्तान के चक्कर में सब मतलब खराब ही हो गया, पानी पानी हो गया। फिर बात करते हैं SAARC वर्सेस बिम्स्टेक। बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग पर बंगाल की खाड़ी पहल बिम्स्टेक स्टार्ट की गई है, इसमें पाकिस्तान अनुपस्थित है, ठीक है। तो हमने क्या किया फिर बिम्स्टेक स्टार्ट किया। बिम्स्टेक स्टार्ट करने के कारण क्या हुआ कि भाई पाकिस्तान के कारण ज्यादा मुद्दे आ रहे थे, वो कश्मीर कश्मीर चिल्ला रहा था, ऊपर से उसने बहुत ज्यादा क्या किया था, टेररिज्म, आतंकवाद को बहुत ज्यादा प्रमोट करता था। हमारे यहाँ इतने सारे केसेस हुए हैं, है ना, इतने सारे अटैक हुए हैं, इसलिए हमने फिर ऐसा एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसमें हमने पाकिस्तान को ही हटा दिया, जिससे हम आसपास के क्षेत्रों में अच्छा कॉपरेशन कर पाए। आपको पता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात करें, उसके अलावा अगर हम रोड कनेक्टिविटी की बात करें कि हमने रोड कनेक्ट कर दिया तो हम रोड के थ्रू जा सकते हैं नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और अपने आसपास के मतलब जितने भी देश हैं वहां ना। तो टूरिज्म हमने सब मतलब टूरिज्म बढ़ाया जा सकता है, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ाई जा सकती है, बहुत सारी चीजें हैं, क्योंकि 21% पॉपुलेशन है, साथ ही साथ बहुत फर्टाइल एरिया है ये, तो प्रोडक्शन बहुत ज्यादा किया जा सकता है, आपके अन्न भंडार वगैरह है ना, ग्रेनरीज का। तो यहाँ पे याद रखिएगा। लेकिन हमारे पाकिस्तान में जैसे इश्यू होते रहते हैं, तो SAARC जो है, SAARC की जगह हम क्या प्रमोट कर रहे हैं, हम बिम्स्टेक प्रमोट कर रहे हैं। BIMSTEC Bay of Bengal initiative on multi sectoral technical and economic cooperation, ये मल्टी सेक्टोरल है, साथ साथ हम टेक्नोलॉजी में भी कर रहे हैं कॉपरेशन इकोनॉमिक के साथ साथ। तो ये और थोड़ा बड़ा हमारा नजरिया हो गया कि हम क्या कर रहे हैं, बे ऑफ बंगाल में इनिशिएटिव है मल्टी सेक्टर, इसमें multi sectoral technological plus economic cooperation हो रहा है, ठीक है। बिम्स्टेक इसमें पाकिस्तान शामिल नहीं है, इसीलिए आप देखेंगे कि SAARC से ज्यादा जो है, जो महत्व इंपॉर्टेंस है वो किसका है, आपके बिम्स्टेक का। फिर बात करें launch of SAARC satellite for South Asia 2017। आपको पता है कि हम मतलब अलग-अलग जो हैं आपकी कंट्रीज हैं, आपका भूटान हो गया, नेपाल हो गया, बांग्लादेश हो गया, पाकिस्तान हो गया, ये खुद के सैटेलाइट अभी लॉन्च नहीं करते हैं। और इस मामले में आपका इसरो, आपका स्पेस ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही आगे है, है ना, हम टॉप लीडिंग कंट्रीज में आते हैं। तो हमने इन कंट्रीज के लिए, SAARC कंट्रीज के लिए क्या किया, हमने लॉन्च किया SAARC सैटेलाइट। याद रखिएगा SAARC सैटेलाइट कब किया था, 2017 में। 17 का हम बनाते हैं खतरा, तो हमें खतरा किससे है, जो हमने सैटेलाइट SAARC मतलब SAARC ऑर्गेनाइजेशन के लिए हमने एक सैटेलाइट लॉन्च की, लेकिन हमें खतरा है, खतरा है पाकिस्तान से, क्योंकि पाकिस्तान खुद ज्वाइन नहीं कर रहा और दूसरों को ज्वाइन करने में इशू क्रिएट कर रहा है, ठीक है। तो ये हमें खतरा किससे है, पाकिस्तान से, ठीक है। जो आपका पाकिस्तान है, पाकिस्तान से हमें खतरा है क्योंकि वो लॉन्च नहीं करने दे रहा सैटेलाइट। तो सैटेलाइट आपकी SAARC सैटेलाइट कब लॉन्च हुई है आपकी 2017 में। फिर आता है लास्ट SAARC समिट जो है नाइनटीन्थ, वो हुआ था आपके पाकिस्तान में होना था, जो कि कैंसिल हो गया था। उसके पहले वाला जो 18 नंबर वाला है वो हुआ था आपके ढाका में, एटीन्थ नंबर वाला। लेकिन फिर हमने बहुत जो आपके अटैक होते हैं, पुलवामा अटैक वगैरह, उन सारे रीजंस की वजह से और बहुत सारे रीजंस की वजह से हमने फिर क्या किया, ये पूरा का पूरा समिट कैंसिल कर दिया। उसके बाद कोविड के टाइम पे मोदी जी ने मतलब चांसेस इसके बढ़ाए थे कि हम बात करेंगे आपस में बैठ के, लेकिन फिर वही पाकिस्तान ने उंगली कर दी तो हमने फिर इसको ड्रॉप ही कर दिया। तो अभी जो आपका SAARC है, अगर मैं स्टेटस की बात करूं तो ये भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसपे कुछ भी काम नहीं चल रहा है, ठीक है। पाकिस्तान और इंडिया के बीच इश्यूज हैं बहुत सारे, पाकिस्तान और बीच बीच में उंगली करता रहता है, इसलिए अभी SAARC के बारे में अभी कोई भी नई इंफॉर्मेशन नहीं आई है। जो लास्ट टाइम वाला आपका हुआ था, अगर देखें लास्ट टाइम वाला कब हुआ था, तो पहला जो हुआ था 1985 में हुआ था ढाका में, हम ढाका में मिले थे, सात कंट्रीज थी। सेकंड वाला हुआ था बैंगलोर इंडिया 1986, तो 85 के बाद 86 सेकंड नंबर का बैंगलोर में हुआ था। फिर बात करें आठवां, मैंने यहाँ पे बीच में वो सारे रखे हैं जहां आपका न्यू दिल्ली मतलब इंडिया में होता है समिट, तो इंडिया में समिट हुआ है छियासी में, पंचानवे, दो हजार सात, तो इसमें पांच भी है, इसमें छह भी है, इसमें सात भी है। बस ये अरेंज करना है कि पांच पहले कि छह पहले, पहले छह है फिर पांच है, तो 1986, फिर 1985, फिर 2007। फिर आता है आपका एटीन्थ SAARC समिट जो कि काठमांडू में हुआ नेपाल 2014 में, ठीक है। 2014 में सबसे लास्ट में कहाँ हुआ था? काठमांडू में, उसके बाद हुआ ही नहीं। पहला कहाँ हुआ था? ढाका में। हेडक्वार्टर है आपकी काठमांडू, नेपाल के पास। बढ़िया, हम हिमालय वाले रीजन में क्या कर रहे हैं, SAARC को देख रहे हैं कि SAARC आएगी कि नहीं आएगी, और वहां आ नहीं सकती क्योंकि वहां समुद्र नहीं है, है ना। तो हम कहाँ पे इतना ज्यादा डरते हैं हम SAARC से कि हम नेपाल में बैठे हुए हैं और वेट करते हैं कि कहीं यहाँ तो नहीं आ जाएगी आपकी SAARC. तो ये हो गया आपका SAARC समिट एटीन्थ नंबर का, एटीन्थ नंबर का हुआ था काठमांडू में, उसके बाद कहीं नहीं हुए, है ना। पाकिस्तान में होने थे लेकिन फिर वही दिक्कत आ गई आतंकवादियों के कारण और पाकिस्तान के बिहेवियर के कारण, तो हमने फिर ड्रॉप कर दिया कि हम SAARC समिट नहीं करवाएंगे। तो अभी अठारहवां जो है उसके बाद उन्नीसवां पाकिस्तान में होना था, फिर वो कैंसिल हुआ, अभी तक कोई भी इसमें प्रोग्रेस नहीं हुई है, ठीक है। तो ये हो गया आपके पूरे के पूरे समिट। आई होप आपको सारी चीजें समझ में आई हो। कब स्टैब्लिशमेंट हुआ? 1985 में हुआ, ठीक है। उसके अलावा एक यूनिवर्सिटी है जो इंडिया में है SAARC की, मानक स्टैंडर्ड जो है, मानक स्टैंडर्ड, ठीक है, मानक स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड, मानक स्टैंडर्ड जो है मैंने आपको बताया बहुत दिक्कत होती है, तो उसकी वजह से क्या किया है, मानक स्टैंडर्ड आपका कहाँ पे है, ये है ढाका में। फिर बात करते हैं किसकी, मानक स्टैंडर्ड हो गया, ये आपकी यूनिवर्सिटी हो गई, यूनिवर्सिटी 1985 में एस्टेब्लिश हुआ, ठीक है, यूनिवर्सिटी हो गई, मानक स्टैंडर्ड हो गया। उसके अलावा हमारा क्या है, उसके अलावा हमारा मध्यस्थता वाला है, मध्यस्थता, मध्यस्थता जो है, मध्यस्थता ये कहाँ पे है, पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान से ही इशू होगा तो मध्यस्थता के लिए हमने पाकिस्तान में ही बना रखा है। फिर कोष की बात करते हैं, पैसे की, तो पैसे किसके पास है, भूटान के पास, हमने कोष दे रखा है भूटान को। फिर याद रखना है कि आपका पहला जो था वो 1985 में कहाँ हुआ था, ढाका में, ठीक है, सात लोग आए थे इसमें। सेकंड नंबर वाला हुआ था बैंगलोर में, बैंगलोर, बैंगलोर में अगले ही साल 1986। फिर हुआ था एट्थ नंबर वाला, ठीक है, तो 1986 के बाद यहाँ पे नई दिल्ली, नई दिल्ली में आपके दो मिलेंगे, नई दिल्ली, ठीक है, ये हो गया 19 आपका 95। फिर आपका एटीन्थ के बाद हो गया फोर्टीन्थ, ये हो गया ये 2007। हम साथ साथ हैं तो 14 साल तक हम साथ साथ ही रहेंगे नई दिल्ली में, तो 14 हो गया नई दिल्ली 2007। उसके बाद सबसे लास्ट जो है 18वां हुआ है, ये कहाँ हुआ है? काठमांडू में, काठमांडू नेपाल में हुआ है। जो मेन मेन चीजें थी वो मैंने आपको बता दिया। 8 टोटल कंट्रीज हैं, पहले 7 थी, 8वीं जो है वो अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान है, ठीक है। और उसके अलावा ऑब्जर्वर कंट्रीज जो हैं वो आपकी 9 है, लोकेशन के साथ मैंने बता दिया है। ये जो आपका पूरा का पूरा एरिया है वो 21% पॉपुलेशन है, जनसंख्या 21% है, उसके अलावा 3% आपका एरिया है। और बिम्स्टेक में मैंने बताया कि बिम्स्टेक ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें क्योंकि पाकिस्तान शामिल नहीं है। हमने सैटेलाइट लॉन्च किया था 2017 में, हमें पता था कि खतरा हो सकता है पाकिस्तान की तरफ से, लेकिन हमने फिर भी SAARC का एक सैटेलाइट लॉन्च किया 2017 में। उसके अलावा समिट मैंने बता दिया कि 19वीं होनी थी पाकिस्तान में, जो कि कैंसिल हो गई है, ठीक है। अच्छा, आपने ये चीज सोची क्या कि हमारे जो इकोनॉमी वाले सेक्शन में आप देखेंगे कि जो हमारा इकोनॉमी वाला सेक्शन है वहां पे हमें कुछ International Organisation पूछी गई है, जैसे कि आपका हो गया SAARC. वैसे SAARC को तो नहीं पूछना चाहिए था क्योंकि अब ये है ही नहीं इतना इंपॉर्टेंट, इसकी जगह पे बिम्स्टेक पूछ सकते थे, लेकिन ठीक है। उसके अलावा आप देखेंगे जैसा कि हो गया आपका G-20, उसके अलावा हमारी विदेशी व्यापार की नीतियां इकोनॉमिक वाले सेक्शन में है। उसके अलावा है आपका ASEAN, उसके अलावा है आपका ASEAN. तो जब आप ये सारी चीजें पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये इंडिया के लिए, इंडिया के इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। जब हम ग्रोथ की बात करते हैं तो हमारा मतलब निर्यात कितना ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, हम कितने अच्छे टाइज बना के रखेंगे अपने आसपास के देशों के साथ, जिससे वो आराम से हमारे यहाँ से सामान आने दे, हम उनके यहाँ से सामान मंगा सके, और बहुत सारी चीज़ें हैं। मतलब इकोनॉमिक के साथ साथ कॉपरेशन और दूसरी चीज़ों में भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए आप देखेंगे कि हमारी गवर्नमेंट मोदी जी लगातार अलग-अलग समिट्स में जाते रहते हैं। वहाँ बहुत सारे, अभी मैं ASEAN में ही बताऊंगी कि उन्होंने कितने सारे अपने पॉइंट्स रखे हैं कि हमें इन इन चीज़ों पे काम करना चाहिए, जिससे वर्ल्ड लेवल पे इंडिया काफ़ी आगे निकल कर आए और उसके डिसीजन जो है मायने रखे वर्ल्ड लेवल पे, और उसके साथ साथ ही हमारे इकोनॉमिक जो ग्रोथ है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, वो भी होता रहे। इसीलिए आप देखेंगे कि ये सारे जो आपके पॉइंट है ASEAN, G-20, वो हमारे यूनिट 6 इकोनॉमी वाले सेक्शन में रखे गए हैं। साथ ही साथ आप ये भी देखिए कि G-20 वाले मीटिंग्स जो है कहाँ हुई थी, इंदौर में हुई, भोपाल में हुई, और आप डिप्टी कलेक्टर बनने वाले हैं तो आपको पता होनी चाहिए इनकी इंपॉर्टेंस क्या है हमारे गवर्नमेंट के लिए और इनकी इंपॉर्टेंस क्या है हमारे इकोनॉमिक फैक्टर्स में, जिससे आप उस तरीके से काम कर पाए, इसीलिए आपको ये सारी चीजें बताई जा रही हैं, ठीक है। तो ये आपका रिलेशन हो गया कि हमारे सब्जेक्ट में ये क्यों ऐड है। फिर बात करते हैं ASEAN की। इसके पहले हम SAARC देख चुके हैं, कब एस्टैब्लिश हुआ था, 1985 में। मैंने आपको बताया था कि जैसे ही इंदिरा गांधी जी की डेथ होती है उसके जस्ट बाद हमने एस्टैब्लिश किया था, ठीक है। तो ये आपको सबसे पहले तो कहाँ एस्टैब्लिश कब हुआ था, हेडक्वार्टर कहाँ है, उसके अलावा कितने मेंबर्स हैं, ये सारी चीजें आपको याद रखनी है अच्छे से, है ना। फुल फॉर्म है वो है आपका South Asian Association of South East Asian countries, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एसोसिएशन है, एसोसिएशन है किसका, साउथ ईस्ट कंट्री का, ठीक है। साउथ ईस्ट जो एशिया की कंट्रीज हैं उनका एसोसिएशन है साउथ ईस्ट। जो हमारा SAARC था वो साउथ एशियन कंट्रीज का था, है ना, दक्षिण एशियाई कंट्री का देशों का समूह था। ये आपके दक्षिण पूर्वी जो आपके साउथ ईस्ट एशिया की कंट्री है, दक्षिण पूर्वी एशिया की जो कंट्री है उनका ये समूह है। तो अगर हम मैप में देखना चाहें, मैप में ये देखिए पूरा का पूरा, अगर मैंने वर्ल्ड मैप नहीं लगाया है लेकिन ये आप ये याद रखिएगा कि इधर वाला पूरा अपना इंडिया इधर साइड है, म्यांमार से अपना लगा हुआ, इंडिया साउथ एशिया में आता है, मतलब आपका दक्षिण एशिया में आता है। फिर ये आपका थोड़ी इधर आ गया तो ये दक्षिण पूर्वी एशिया का भाग है पूरा का पूरा। तो ये आपकी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं। इन सबने मिलकर एक ग्रुप बनाया है, जैसे कि हमने मिलकर ग्रुप बनाया था SAARC, सेम ऐसे ही इन सबने मिलकर एक ग्रुप बनाया है जिसका नाम है ASEAN, ठीक है। तो ये हो गया आपका association of South East Asian nation, तो यहाँ पे हो गया ये आपका ASEAN, ठीक है। ए फॉर हो गया एसोसिएशन साउथ ईस्ट, ऐसी मतलब हो गया साउथ ईस्ट, ये हो गया आपका एशियन, ये हो गया आपका नेशन। एसोसिएशन हमने बनाया है साउथ ईस्ट एशियन नेशन का। सबसे पहले तो फुल फॉर्म याद रखिएगा, साउथ ईस्ट कंट्रीज हैं जिनका हमने एसोसिएशन बताया है। साउथ ईस्ट कहाँ की, एशिया की, तो साउथ ईस्ट एशिया, तो ये एस ई ए निकल गया। एसोसिएशन पहले है, नेशन सबसे बाद में है, ठीक है। तो ये आपको पहले याद करना है, association of South East Asian nation, English में ही याद रखना है, हिंदी वालों को भी, क्योंकि ऑप्शन आपको ऐसे ही देगा, ठीक है। फिर बात करते हैं कि स्टैब्लिश कब हुआ था, तो स्टैब्लिश हुआ था 1967 में। 1967 में कहां पे हुआ था, बैंकॉक थाईलैंड में, जहां पे हमने साइन किया था। जितने भी आपके मेंबर कंट्रीज थे, तो स्टार्टिंग में 10 नहीं थे, स्टार्टिंग में आपके 5 ही थे। तो हमने वहां पे सबसे पहले हम बैंकॉक में मिले। उससे भी पहले आप देखेंगे कि एक होता था association of South East Asia, यहाँ पे एएसए के नाम से था। यहाँ पे कौन कौन सी कंट्री थी आपकी? थाईलैंड थी, फिलीपींस थी और मलेशिया थी। तो यहाँ पे ये तीनों अपने पास पास की कंट्रीज थी। तो सबसे पहले ये ग्रुप बनाती हैं, तीन कंट्रीज आपकी ग्रुप बनाती हैं, थाईलैंड, ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बनाती है आपका थाईलैंड, फिलीपींस और मलेशिया। अगर आपको मैप बहुत अच्छे से याद है तो आपको पता चल जाएगा कि हम थाईलैंड, उसके जस्ट नीचे मलेशिया और इधर फिलीपींस की बात करते हैं। ये तीनों सबसे पहले अपना एक ग्रुप बनाती हैं, फिर धीरे धीरे जो ग्रुप है वो बड़ा होता है, तो फिर हमारा बनता है क्या, ASEAN, जो कि बना था 1967 में। 67 को याद करने का ऐसा कुछ है नहीं, बस आप कर सकते हैं कि जब हम सड़सठ साल के हो जाते हैं, 67 साल के हो जाते हैं, तो आज के महंगाई के जमाने में हमारा आशिया जो है, हमारा जो घर है, हमारा आशियाना है, सड़सठ साल में जाके बन पाता है। रिलेट कर सकते हैं इस गरीबी में हम, मतलब रिलेट करने के लिए ही है, इस गरीबी में हमारा जो आशियाना है वो सड़सठ साल में जाके बन पाता है। मतलब हम सत्तर साल में सोचते हैं रिटायरमेंट का, तो सड़सठ साल में हम अपना आशियाना ही बना पाते हैं प्रॉपर। आशियाना हो गया सिक्सटी सेवन, सड़सठ साल का, ठीक है। तो हम पहली बार हमने बनाया कहाँ था ये ग्रुप, ये बना था बैंकॉक थाईलैंड में, साइन किया था, जिसको हम बैंकॉक डिक्लेरेशन भी बोलते हैं या ASEAN डिक्लेरेशन भी बोलते हैं। जैसे आपका जब साइन होता है जहां पे होता है तो उसके नाम से नाम दे दिया जाता है। बैंकॉक में हुआ था तो इसलिए हमने बैंकॉक डिक्लेरेशन नाम दिया। ASEAN की स्थापना 8 अगस्त 1967 बैंकॉक थाईलैंड में हुई। बैंकॉक घोषणा उर्फ ASEAN घोषणा पर हस्ताक्षर किया हमने, ठीक है। तो बैंकॉक में हुई थी, याद रखिएगा, बैंकॉक घूमने गए थे सारे के सारे ASEAN कंट्री वाले, मतलब जितने भी हैं अभी उतने नहीं, कम ही गए थे। तो ASEAN वाले इकट्ठा हुए बैंकॉक में, आओ घूमो फिरो, उसके बाद साइन कर लो। साइन क्या करनी थी हमें, बैंकॉक घोषणा कि हम साथ में काम करेंगे मिलकर हर एक क्षेत्र में। तो यहाँ पे है सबसे पहले याद रखिएगा, सड़सठ साल में हमने आशिया, आशियाना अपना बनाया। तो आशियाना कहाँ बनाया, बैंकॉक में जाकर बनाया था, ठीक है। हमें बैंकॉक पसंद था तो हमने बैंकॉक में जाके अपना आशियाना बनाया सड़सठ साल में, ठीक है। फिर ये ये आपका जो 8 अगस्त है ये भी याद रखिएगा, क्योंकि हमने 8 अगस्त को साइन किए थे बैंकॉक डिक्लेरेशन में, बैंकॉक घोषणा या ASEAN घोषणा में, तो हम ASEAN दिवस भी इसी दिन मनाते हैं 8 अगस्त को, ठीक है। तो जब हमने आशियाना अपना बनाया बैंकॉक में, तो 8 लोगों को क्या लगा दी थी हमने, आग लगा दी थी। लोग कह रहे थे कि नहीं अब आप आशियाना इंडिया में बनाइए, बैंकॉक में क्यों बना रहे हैं। तो हमने 8 लोगों को आग लगा दी। तो आशियाना जो है, आशियाना दिवस या आशियाना के चक्कर में हमने 8 लोगों को आग लगाई थी। अगस्त से हम हमेशा बनाते हैं आग, ठीक है। तो अगस्त से हो गया 8, 8 लोगों को आग लगाई थी क्योंकि हमारे आशियाने के चक्कर में पड़ गए थे, वो आशियाने के लिए मना कर रहे थे। हमने आप, अपना आशियाना बनाया कहाँ पे, बैंकॉक में, याद रखिएगा। बैंकॉक डिक्लेरेशन कब बनाया था, जब हम सड़सठ साल के हो गए थे, ठीक है। इसके पहले अपना कौन सा चल रहा था, association of South East Asia, ASA चल रहा था, एएसए।
ठीक है, ये इतना समझ में आया आपको? आगे देखते हैं कब एस्टेब्लिश हुआ। फिर उसके बाद ये देखिए कि डिक्लेरेशन बोला जाता है, बैंकॉक डिक्लेरेशन, बैंकॉक घोषणा 8 अगस्त को हुआ था, इसलिए 8 अगस्त को हम आपका ASEAN डे भी मनाते हैं। फिर देखते हैं कि फाउंडिंग मेंबर्स कौन-कौन थे। स्टार्टिंग में जब बैंकॉक में मिले तो कौन-कौन मिला था, तो इसमें इंडोनेशिया था, मलेशिया था, थाईलैंड था, सिंगापुर था, फिलीपींस था। देखिए ये तीन तो पहले भी थे आपके, मलेशिया, थाईलैंड, फिलीपींस, ये तो पहले भी मिलके अपना काम कर रहे थे। फिर दो और शामिल होते हैं, आपका इंडोनेशिया शामिल होता है और सिंगापुर शामिल होता है। मैं आपको मैप में दिखाऊं, देखिए ये है आपका, यहाँ पे है, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। ये वाला जो एरिया है ये हो गया आपका थाईलैंड का, ये जस्ट नीचे इसी केस से नीचे आएंगे तो ये हो गया आपका मलेशिया का, थाईलैंड, मलेशिया, और ये पूरा का पूरा यहाँ हो गया ये फिलीपींस। तो फिलीपींस, थाईलैंड, मलेशिया ये पहले भी काम कर रहे थे साउथ ईस्ट एशिया वाले में। फिर उसके बाद हुआ यहाँ पे आपको छुटकू सा मिलेगा सिंगापुर, ठीक है, सिंगापुर मिलेगा। तो सिंगापुर साथ साथ आपका ये इंडोनेशिया, ये इतना बड़ा जो है ये इंडोनेशिया, ये भी साथ में आ गए, तब आपका बनता है ASEAN, ठीक है। आशियाने में फिर और लोग शामिल हो गए, आपका थाईलैंड हो गया, मलेशिया हो गया, इधर फिलीपींस हो गया, इधर इंडोनेशिया हो गया, और यहाँ पे छुटकू सा आपका सिंगापुर हो गया। तो जब इतने सारे मिल गए तब हमने जाके क्या बनाया, हमने बनाया एक ASEAN 1967 में, ठीक है। तो टोटल कितनी कंट्रीज हो गई आपकी, पांच। जो फाउंडिंग कंट्रीज हैं, फाउंडिंग मेंबर कंट्रीज हैं, वो कितनी हैं, पांच है, याद रखिएगा। पांच ने मिलकर बनाया था 1967 में बैंकॉक डिक्लेरेशन, 8 अगस्त को साइन किया था, इसलिए हम 8 अगस्त को आग, 8 लोगों को आग लगाई थी हमने, तो हम उस दिन ASEAN दिवस मनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये तीन समझ में आए, ये पांच। फिर हमारे अदर मेंबर जो हैं अलग-अलग टाइम पे ऐड हुए हैं। सीधी बात है, हमें वो याद नहीं रखना है कि कब कब ऐड हुए हैं, बस ये याद रखिएगा कि फिर कितने मेंबर ऐड हो गए। फिर हुआ आपका ब्रुनेई, है ना, ऐसे लिखते हैं ब्रुनेई, फिर हो गया वियतनाम, फिर हुआ लाओस, ठीक है, फिर हुआ म्यांमार, और उसके अलावा कंबोडिया। तो ये पांच जो हैं ये बाद में ऐड हुए हैं। और अगर आपको मैप याद है तो ये बहुत आसान है आपको याद करने के लिए। यहां से चालू करेंगे, ये है आपका म्यांमार, फिर उसके बाद यहाँ जितनी भी कंट्रीज थी, वियतनाम था, कंबोडिया था, लाओस था, ये सब इकट्ठा हो गई। थाईलैंड, म्यांमार पहले से साथ में था, इंडोनेशिया पहले से साथ में था। फिर यहाँ पे आता है आपका ब्रुनेई, छुटकू सा ब्रुनेई है वो आ गया। यहाँ पे छोटा सा आपका सिंगापुर है देश, वो आ गया। तो ये यहाँ पे फिलीपींस था ही। तो ये पूरे जब इकट्ठा हो जाते हैं, इस साउथ ईस्ट के जितनी भी देश थे बड़े बड़े, वो सारे के बड़े छोटे इंपॉर्टेंट जितने भी थे सारे इकट्ठा होते हैं और बनाते हैं आपका ASEAN, association of South East Asian Nations, ठीक है। तो ये हो गया। अब सबसे पहले आपका ब्रुनेई चालू, ब्रुनेई मलेशिया के पास थोड़ा सा है वो ब्रुनेई देश, वो ऐड होता है। उसके बाद वियतनाम होता है, फिर लाओस और म्यांमार एक साथ होते हैं, फिर आपका कंबोडिया, याद रखिएगा, फिर कंबोडिया सबसे लास्ट में ऐड होता है, ठीक है। कंबोडिया, तो अब कंबोडिया का आप कैसे कर सकते हैं कि हम इसको बोल रहे थे कम, कंबोडिया को बोल रहे थे कम कम आ जाओ तुम भी ASEAN में, लेकिन वो सबसे लास्ट में आता है कंबोडिया, ठीक है। सबसे पहले आपका है ब्रुनेई, ब्रू वाली जो कॉफी है तो ब्रू कॉफी पीने आ जाता है आपका ASEAN में ब्रुनेई, ठीक है। तो ब्रू कॉफी लेके आता है अपनी कि हम कॉफी पियेंगे ASEAN में बैठ के, ब्रुनेई सबसे पहले ऐड होता है। और सबसे लास्ट में आता है कंबोडिया, उसको जब हम बहुत बुला रहे थे कम भाई कम आ जाओ तुम भी साइन, साइन कर लो, तब आया कंबोडिया आपका। फिर लाओस और म्यांमार जो है वो दोनों साथ में आए थे, तो लाओस और म्यांमार, लाओस इधर साइड है और म्यांमार ऊपर, मतलब लाओस बीच में है बिल्कुल, आपको पता है लैंडलॉक्ड कंट्री है, और म्यांमार हमारा पड़ोसी, तो लाओस और म्यांमार एक साथ आते हैं। वियतनाम किसके साथ आता है, ब्रुनेई, ब्रुनेई के बाद ब्रू कॉफी वॉफी लेके चला जाता है, तब आपका कौन जाता है, तेरे नाम, जो तेरे नाम है वो जाता है ब्रू जाने के बाद, ब्रुनेई अपना कॉफी लेके चला गया था ब्रू वाली, तब उसके बाद जाता है आपका तेरे नाम। तो ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि आपके दिमाग में कहीं ना कहीं रहे कि सबसे पहले ब्रुनेई गया, मैप में देख लीजिए, ये आपका है छुटकू ब्रुनेई, ठीक है, सबसे पहले ब्रुनेई गया, उसके बाद यहाँ पे ये है वियतनाम, तो फिर वियतनाम गया, फिर आपका ये लाओस और ये म्यांमार, ये दोनों देखिए लाओस और म्यांमार ये दोनों ऐड होते हैं, लास्ट में ये होता है आपका कंबोडिया, जब हम उसको बोलते हैं कम भाई कम, तब जाके वो ऐड होता है, ठीक है। ये आपकी टोटल कितनी कंट्रीज हो गई, दस कंट्रीज, तो याद रखना है आपके ASEAN में कितनी कंट्रीज हैं, दस हैं, ठीक है। टोटल मेंबर्स कितने हो गए, दस। पांच पहले थे फाउंडिंग मेंबर्स थे, पांच हमने बाद में ऐड कर दिए, सबसे लास्ट में कंबोडिया ऐड किए हैं। ये पूरा आपका मैप था। फिर दो ऑब्जर्वर हमारे स्टेट्स हैं, दो ऑब्जर्वर स्टेट्स पर्यवेक्षक राज्य भी हैं, जिसमें से है पापिया, पापुआ न्यू गिनी और तिमोर लेस्ते। अब यहाँ पे आप मैप में देखेंगे <clears throat> ये वाला है पापुआ न्यू गिनी और तिमोर लेस्ते, ये लास्ट वाला पोर्शन जो है ये ऐड नहीं था, तो अभी ये ऐड नहीं है, हमने इनको पर्यवेक्षक बना रखा है, ठीक है। तो दो नाम याद रखिएगा, पापुआ बहुत पाप कर रखे हैं इसने, तो पापुआ न्यू गिनी और उसके अलावा तिमोर, ठीक है। तो तिमोर हो गया आपका, तिमोर और पापुआ, ये दोनों ऑब्जर्वर है, पर्यवेक्षक हैं, ऐड नहीं है ना, मेंबर कंट्रीज नहीं है। फिर आपको हेडक्वार्टर याद रखना है, हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ पे है, तो ये है जकार्ता, इंडोनेशिया। तो इंडोनेशिया जकार्ता में हमने बना रखा है ASEAN का हेडक्वार्टर। फिर इसका विजन, इसका जो ASEAN का वो लाइन है वो क्या है, one vision one identity one community. मतलब पूरे के पूरे जो देश हैं उनका एक विजन होना चाहिए सबका, एक आइडेंटिटी कि भाई आप जैसे यूरोपियन यूनियन की एक आइडेंटिटी है, हम देशों की बात नहीं करते, एक आइडेंटिटी की बात करते हैं जिसका नाम हमने दे दिया यूरोपियन यूनियन। सेम ऐसे ही ASEAN वर्क करता है कि हमारे जितने भी ये देश हैं हम कनेक्टेड हैं, तो हमें एक आइडेंटिटी की तरह देखना चाहिए, हम मतलब खुद को एक आइडेंटिटी की तरह प्रेजेंट करते हैं कि हम सारे एक हैं, एक कम्युनिटी, हमारी सारी जो कम्युनिटी है वो भी एक है। तो ये है उसका वाक्य। फिर सेक्रेटरी जनरल का नाम याद रखिएगा, 2023 में बने हैं आपके डॉक्टर काओ किम हॉर्न। तो काओ किम से, काओ किम, एक तो किम कर सकते हैं, ठीक है, काओ किम, डॉक्टर काओ किम कहाँ के हैं? कंबोडिया के हैं। लास्ट में हमने क्योंकि कंबोडिया को बनाया था कि कम आ जाओ बेटा आ जाओ, तो कम किसको बोल रहे थे? कंबोडिया को। तो फिर उन्हीं के हमने जो मेंबर हैं या उन्हीं के जो लोग हैं उनको हमने बता, बना दिया सेक्रेटरी जनरल, ASEAN के महासचिव, ठीक है। तो ये 2023 से 2028 तक रहेंगे ASEAN के महासचिव। नाम क्या है? किम, काओ किम। तो आप ये हॉर्न नहीं याद रखेंगे तो काओ किम से याद कर सकते हैं। ASEAN, हमारे ASEAN में हम आओ किम या काओ किम बुला रहे हैं, ठीक है। तो किम को बुला रहे हैं अपने ASEAN में, आओ किम काओ किम, इससे आप रिलेट कर सकते हैं ASEAN का महासचिव सेक्रेटरी जनरल, जो कि 2000 अभी 28 तक रहेंगे, काफी लंबे रहने वाले हैं। मुख्यालय हो गया आपका जकार्ता, इंडोनेशिया। फिर हो गया आपका सेक्रेटेरिएट, ठीक है। यहाँ पे ASEAN सचिवालय की बात कर रहे हैं तो सचिवालय भी आपका जकार्ता में ही है। जकार्ता कहाँ पे? इंडोनेशिया। तो सचिवालय भी वहीं पे है, मुख्यालय भी वहीं पे है। फिर बात, बात करते हैं कि जो आपकी चेयरमैनशिप होती है वो रोटेट करती है एनुअली, हर साल, based on the alphabetical order of the English names of the member states. जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे जो सदस्य राज्यों के अंग्रेजी नाम है, यहाँ पे आपका जैसे आ गया, जैसे म्यांमार आ गया, उसके अलावा जैसे आपका थाईलैंड आ गया, कंबोडिया आ गया, तो सी आपका दिख रहा है, सी सबसे पहले आएगा, फिर एम आएगा, फिर टी आएगा। तो जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर है अंग्रेजी में, उसके हिसाब से हर साल क्या होती है, आपकी प्रेसिडेंशियलशिप जाती है। जिससे लड़ाई ना करे फालतू में कि हमें दे दो हमें दे दो। हमने बता दिया कि जैसे जैसे तुम्हारा नाम आ रहा है इंग्लिश में, वैसे वैसे तुमको प्रेसिडेंशियलशिप मिल जाएगी, ठीक है, तुम अध्यक्ष बनाओ जाओगे। तो ये ऐसे चलता है ASEAN का जो चेयरमैनशिप है, प्रेसिडेंशियलशिप है वो। फिर बात करते हैं कि इनका जो मोटो है, मतलब ये पूरा का पूरा एम क्या लेकर चल रहे हैं। तो एम की बात करते हैं, ASEAN का एम क्या है? सबसे पहले तो एम है accelerate the economic growth, social progress and cultural development. हम सीधी बात है, अगर हम किसी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो जो मेन मेन मुद्दे होते हैं कि हमें आर्थिक व्यवस्था को बढ़ाना है, आर्थिक विकास करना है, सामाजिक प्रगति करनी है, सारे के सारा समाज हमारा जो है एक साथ आगे बढ़े, साथ ही साथ सांस्कृतिक विकास भी करना है, है ना, वहां के लोग हमारे आए, हमारे लोग वहां के जाएं, तो सांस्कृतिक विकास भी उतना ही ज्यादा हो। उसके अलावा क्षेत्रीय शांति और स्थिरता, promote regional peace and stability. भाई हमारे पड़ोसी चीन जैसा नहीं कि हमला कर दे किसी भी टाइम, है ना, मुंह बना के ही बैठा रहे, एक तरफ पाकिस्तान एक तरफ चीन। तो हम क्या चाह रहे हैं कि रीजनल पीस बना रहे, कि कोई मतलब सबकी आपस में प्रेम भाव रहे, भाईचारा रहे। तो ये भी ASEAN आस पड़ोस वाले ही देश हैं, तो आपस में पीस और स्टेबिलिटी की बात करते हैं कि हमेशा बढ़िया रीजनल पीस बना होना चाहिए, यहाँ पे क्षेत्रीय शांति बनी होनी चाहिए। फिर प्रमोट करते हैं active collaboration and mutual assistance on Matters of common interest in the economic, social, cultural, technology, technical, scientific and administrative fields. यहाँ पे हमें क्या करना है, कोलैबोरेशन किसमें चाहिए, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, तकनीकी, वैज्ञानिक, प्रशासनिक क्षेत्रों में सा, सामान्य हित के मामले पर सक्रिय सहयोग और पारस्परिक सहायता को प्रदान करना। अब इन सारी चीजों में मतलब मान लीजिए आपके यहाँ कोई अच्छी चीज हो रही है, कुछ अच्छी चीज आपने डेवलप कर ली, तो आप अपने भाई बंधु को भी दे, है ना, पड़ोसी देशों को भी दे। तो ASEAN वाले क्या है, बिल्कुल भाई भाई की तरह रह रहे हैं। उन्होंने बोला कि आप कोई भी तकनीकी, वैज्ञानिक, सामाजिक, सांस्कृतिक सारा जो है हम एक साथ करेंगे, एक साथ डेवलप करेंगे। आपके यहाँ कुछ डेवलप हो रहा है तो आप हमें भी बताओ, हमें भी सपोर्ट करो सारी चीजों में। तो हम क्या कर रहे हैं, पारस्परिक सहायता और सहयोग की भावना से आगे काम कर रहे हैं। जैसे आप देखेंगे कि इंडिया कोई भी चीज होती है तो फिर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो नेपाल को भी हेल्प करता है, भूटान को भी हेल्प करता है, बांग्लादेश को हेल्प करता है। तो ऐसे ही भाईचारे की बात करते हैं ये ASEAN वाले, ठीक है। फिर नेक्स्ट हो गया आपका provide assistant to each other in the form of training and research facilities in the educational, professional, technical and administrative sphere. शैक्षिक, व्यावसायिक, तकनीकी और प्रशासनिक क्षेत्रों में प्रशिक्षण और अनुसंधान सुविधाओं के रूप में एक दूसरे को सहायता प्रदान करना कि आपके यहाँ कुछ अनुसंधान हो रहा है, आपके यहाँ कोई प्रशासनिक व्यवस्था अच्छी है तो आप हमें भी हेल्प करिए, सारे के सारे ASEAN वाले हैं वो एक साथ ग्रो करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया कि हम एजुकेशन में, हम प्रशासन में, कोई अनुसंधान रिसर्च वगैरह है उसमें हर चीज में एक दूसरे का साथ लेकर चल रहे हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, अगर आप किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन की बात करोगे तो जो मेन मेन मुद्दे होंगे वर्ल्ड लेवल पे वो सारे के सारे इसमें लिखे होंगे। उसके अलावा हमें क्या करना है, कोलैबोरेट करना है more effectively effectively to encourage further growth in agriculture, industry and trade sector. फिर हम इकोनॉमिक ग्रोथ की बात करेंगे। इकोनॉमिक ग्रोथ में भी जो हमारी कृषि है, उसके अलावा इंडस्ट्री है, उसके अलावा हमारा जो ट्रेड सेक्टर है, सब क्या हो बहुत ज्यादा हम उसको प्रमोट करें। कृषि, उद्योग, व्यापार के क्षेत्र में और अधिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए अधिक प्रभावी ढंग से हमें सहयोग करना है। जैसे हम अपना इंडिया क्या कर रहा है, आराम से उसने ऐसे मतलब टोल वोल बहुत ज़्यादा लगा नहीं रखा है, नेपाल भेज देता है आराम से सामान, नेपाल से हमारे यहाँ आ जाता है। ऐसे भूटान के साथ भी कनेक्टिविटी अच्छी है। और उसके अलावा आप देखेंगे कि जैसे वहाँ के लोग हैं तो हमारा कल्चरल टाइज भी अच्छा है। सेम ऐसे ASEAN वाले भी बोल रहे हैं कि भाई हमारे यहाँ जो ट्रेड हो रहा है वो आराम से आए जाए, ऐसा नहीं कि आप ड्यूटी वगैरह बहुत ज़्यादा लगा रहे हो। एग्रीकल्चर में कोई चीज़ है तो आप हमें सपोर्ट करो, हम आपका सपोर्ट करें। सहयोग की भावना जो है वो होनी चाहिए सारे देशों के अंदर, ठीक है। तो ये सिंपल से पॉइंट थे, इतने आपको वैसे भी पता होने चाहिए कि क्या क्या चीज़ें बड़े लेवल पे यही चीज़ें बात करेंगे, है ना। कल्चरल अच्छा हो, एक दूसरे के साथ आए जाएं, घूमे फिरें, और उसके अलावा जब इकोनॉमिक ग्रोथ की बात आए तो साथ में आगे बढ़े, रिसर्च की बात आए तो आप हमारी भी हेल्प करो, यही सारी चीजें। फिर फोरम की बात करते हैं। फोरम आपको एक मिलेगा ASEAN रीजनल फोरम। ये क्या है, it was launch in 1993, तिरानवे में लॉन्च किया गया था।
It is a 27 member multilateral grouping that was developed to facilitate cooperation on political and security issue to contribute to regional confidence building and preventive diplomacy. आप देखेंगे कि यहाँ पे ASEAN वालों ने क्या किया कि जो आसपास के देश बच रहे थे, आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया, उधर अपना जापान, साउथ कोरिया, ये सारा हो गया, इंडिया को भी इंक्लूड कर लिया, तो उन्होंने क्या बनाया, एक रीजनल फोरम बनाया। चीन तो है ही मान लीजिए, रीजनल फोरम बनाया कब, उन्नीस सौ तिरानवे में। और रीजनल फोरम क्यों बनाया, हमने 27 कंट्रीज को लिया, 27 सदस्यीय बहुपक्षीय समूह है। क्यों हमने मेन फोकस किया कि हमने फोकस किया यहाँ पे कूटनीति और क्षेत्रीय विश्वास निर्माण, योगदान देने के लिए राजनीतिक और सुरक्षा मुद्दों पर सहयोग की सुविधा के लिए विकसित किया गया था। सुरक्षा भी थी, राजनीतिक सुविधा भी थी। जैसे मान लीजिए चीन ही है, आए दिन कुछ ना कुछ इशू करता रहता है। आपका जो साउथ चाइना सी, सी वाला पोर्शन है, आपका जो दक्षिण सागर है, दक्षिणी चीन सागर, वहां पे कुछ ना कुछ मुद्दा होता रहता है। तो ये बनाया गया कि आपस में बैठ के सुलझा सकते हैं आपके जो राजनीतिक मुद्दे हैं, उसके अलावा सुरक्षा का जो मुद्दा है, वो सारी चीजें हम बैठ के आराम से भी सुलझा सकते हैं। इसके लिए भी ASEAN ने रीजनल फोरम बनाया, जैसे कोई झगड़ा नहीं हो जाए, युद्ध नहीं हो जाए आने वाले टाइम पे, है ना। आसपास आप देख रहे हैं यूक्रेन रशिया का ही जैसे हो गया, तो ये सब बना के रख रहे हैं कि भाई लंबे टाइम तक हमें अगर चलाना है तो कोई भी अगर इशू आ रहा है तो आपस में बैठ के सॉल्व कर सकते हैं। तो जितने भी आसपास के कंट्रीज हैं उनको इकट्ठा करके हमने 27 लोगों का ASEAN रीजनल फोरम बनाया है, ए आर एफ। ठीक है, तो ये 27 लोगों का है, याद रखिएगा। रीजनल जितना भी आसपास के रीजन थे, 27 कंट्रीज हैं ASEAN रीजनल फोरम में। 1993 में बना था, तिरानवे साल के जब हो गए थे तब हमें समझ में आया कि आसपास की 27 कंट्रीज को हमें एक साथ लेके चलना है अपने आशियाने में। ठीक है, फिर यहाँ पे है ASEAN plus three. ASEAN plus three क्या है? 1997 में शुरू किया गया था। सलाहकार समूह ASEAN के 10 सदस्य चीन, जापान, दक्षिण कोरिया को एक साथ लाता है। ये जो आपका ASEAN प्लस थ्री है, इसमें कौन कौन है? आप मैप देखेंगे, मैप में मैंने सिर्फ ASEAN का ही लगा रखा है। देखिए मैप देखेंगे तो यहाँ जस्ट ऊपर आपका ये चीन वाला पोर्शन आ गया। चीन के अलावा यहाँ पे आपको दक्षिण कोरिया, उत्तरी कोरिया और दक्षिण कोरिया मिलेगा। फिलीपींस के आपको ऊपर थोड़ा सा जाके जापान मिलेगा। तो हमने इस वाले इलाके को तो ले ही लिया था, ये बस बच रहे थे, तो हमने बोला कि भाई तुम भी आ जाओ। ठीक है, तो हमने ASEAN प्लस थ्री बना लिया। यहाँ पे ASEAN प्लस थ्री में कौन कौन है? तो ASEAN प्लस थ्री में हमने रख दिया किसको किसको, चाइना को, जापान को और साउथ कोरिया को। आपको पता है कि नॉर्थ कोरिया वाला वैसे भी अपना वो तो अलग ही रहता है, अलग दुनिया में। तो हमने तीन और देश ऐड कर दिए आपके ASEAN प्लस थ्री में। ठीक है, और ये कब स्टार्ट हुआ था? ये 1997 में हुआ था। तो ASEAN वाले पहले खुद धीरे धीरे इकट्ठा आए, है ना, पहले तीन लोग आए, फिर पांच लोग आए, फिर दस लोग हो गए। फिर उसने क्या किया, और मेंबर्स को इकट्ठा करके एक रीजनल फोरम बना लिया सत्ताईस लोगों का, और तीन लोगों का। 1997 में क्या किया उसने, तीन लोगों का बनाया और ऐड करके तो ASEAN प्लस थ्री कर दिया कि जो आसपास के हैं देश उनको तो अपने साथ अलग से ले ही लो। तो चाइना, जापान और साउथ कोरिया इनको अलग कर लिया। फिर आपको देखना है कि 2023 में 2023 में कहाँ समिट हुआ था ASEAN का, तो ये हुआ था इंडोनेशिया में, ठीक है, ये हुआ था इंडोनेशिया में। तो याद रखिएगा इंडोनेशिया में हुआ था आपका 2023 का समिट। अब 2024 में कहाँ होने वाला है, हर साल होता है ना, तो 2024 में होने वाला है आपका लाओस में। लाओस 2024 में होने वाला है लाओस में। और 24, ये लाओस का फुल फॉर्म जो है वो है लाओ पीडीआर। पीडीआर मतलब पीपल डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, नाम में लगा होता है ना, चाइना का भी है, जैसे बहुत सारे कंट्रीज के नाम में लगा है, तो ऐसे ही लाओस का जो है वो है लाओ पीडीआर, पीपल डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। आपको सिर्फ याद रखना है लाओस 2023 में हुआ था इंडोनेशिया में, 2024 में होगा लाओस में, ठीक है। फिर बात करते हैं एक और समिट की। जब ASEAN वाला समिट होता है तो उसके साथ साथ एक और समिट होता है East Asia summit. East Asia summit कब हुआ था? 2005 में स्टार्ट हुआ था। पहला वाला 2005 में स्टार्ट हुआ था। टोटल 18 मेंबर्स है इसमें। तो ASEAN में 10 10 हो गए, ASEAN प्लस थ्री हो गया, एक आपका रीजनल फोरम है जिसमें 27 हो गए, और ईस्ट एशिया जो है, ईस्ट एशिया मतलब आपका पूर्वी एशिया, पूर्वी एशिया में आपके 18 है। हम पूर्वी एशिया की तरफ घूमने जा सकते हैं जब हम 18 साल के हो जाएंगे। तो पूर्वी एशिया में हो गया आपके 18 कंट्रीज, जिसमें से 8 जो है वो 10 जो है एशियन कंट्रीज हैं, 8 जो है वो डायलॉग पार्टनर्स हैं, साथ में जो पार्टनर्स आ रहे हैं कौन कौन से, Australia, China, India, Japan, New Zealand, Russia, South Korea and United States. आप देख रहे हैं कि यूएसए को भी हमने ले लिया, वैसे है वो बहुत दूर, लेकिन हमने फिर भी ईस्ट, ईस्ट एशिया समिट जो है आपका ईएएस जो है, आईएएस की जगह आपको सोचना है ईएएस। ईएएस में हमने 8 और मेंबर इंक्लूड कर दिए 10 ASEAN कंट्रीज के साथ साथ, तो हो गया आपका ईस्ट एशिया समिट, 10 ASEAN कंट्री, साथ ही साथ आपका इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारे देश हैं, इसलिए याद रखिएगा कौन कौन से देश हैं। चीन है अपना, यूएस है अपना, इंडिया है अपना, ये याद हो गया। फिर ऑस्ट्रेलिया और उसका पड़ोसी न्यूजीलैंड, ये भी है। फिर साउथ कोरिया और जापान, ये दोनों भी हैं, और एक ऊपर वाला रशिया, जितने भी दुश्मन है यूएस, रशिया, चाइना, सब इकट्ठा आ रखे हैं यहाँ पे। तो यूएस, रशिया, चाइना, इंडिया, फिर जापान और साउथ कोरिया आसपास वाले, फिर आपके ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड जो दूर दूर है वो वाले। तो सारे के सारे आपके 8 डायलॉग पार्टनर्स हैं, 10 ASEAN की कंट्रीज हैं, ठीक है। ईस्ट एशिया समिट ये भी आपका होता है 2005 में पहली बार हेल्ड किया गया था, है ना। तो जब भी ASEAN वाला होता है तो साथ ही साथ हम ईस्ट एशिया समिट भी ऑर्गेनाइज कर लेते हैं कि जिससे जो आपके आ रहे हैं कंट्रीज के अलग-अलग देशों के प्रमुख, वो इसको भी अटेंड कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ASEAN ने बहुत सारे लोगों को लपेटे में रखा है कि तुम भी आओ, तुम भी आओ, अच्छा मतलब बैठ के कुछ ना कुछ तो बात ही करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका। यहाँ पे छह प्रायोरिटीज एरिया है, छह एरिया पे हम काम करते हैं। एक तो एनवायरनमेंट एंड एनर्जी, सीधी बात है क्लाइमेट चेंज है, ग्लोबल वार्मिंग इतनी ज्यादा बढ़ रही है, तो एनवायरनमेंट और ग्रीन एनर्जी जैसे हो गया तो इस पे बात करते हैं। एजुकेशन शिक्षा पे बात करते हैं, फाइनेंस पे बात करते हैं, ग्लोबल हेल्थ इश्यूज, अभी कोरोना ही आ गया था तो आपको पता ही है, ग्लोबल हेल्थ इश्यूज डिस्कस करते हैं। पैंडेमिक डिजीजेस हो गया जैसे कोरोना टाइप था आपका। नेचुरल डिजास्टर मैनेजमेंट, आपको भी पता है कि जो आपका ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है उसकी वजह से बहुत सारे नेचुरल डिजास्टर आते हैं, तो उसका जो मैनेजमेंट है उसके लिए सारे के सारे एक साथ बैठ के काम करेंगे। और ASEAN की कनेक्टिविटी पे कि भाई दूर दूर जो अपने इतने देश फैले हुए हैं इनकी हमें कनेक्टिविटी भी बढ़ानी है। तो ये छह जो मेन आपके क्या है पॉइंट है, प्रायोरिटीज एरिया है किसके, ईस्ट एशियन समिट के, ईस्ट एशियन जो आपका समिट होता है उसके, ठीक है। तो ये याद रखिएगा जो आपका पूर्वी एशिया है उसकी छह चीजें हैं मेन, ASEAN वाली अलग है, ASEAN ने लेकिन अलग-अलग लोगों को बुला बुला के अलग-अलग ग्रुप भी बना रखे हैं। ईस्ट एशिया वाला 18 लोग, ASEAN प्लस थ्री अलग है, ASEAN रीजनल फोरम वो अलग है, है ना, ये भी याद रखिएगा, जिसमें 27 लोग हैं। ये हो गया आपका ASEAN इंडिया समिट। देखिए हमारे मोदी जी हैं, है ना, तो ये ASEAN इंडिया समिट और सिर्फ इंडिया के साथ नहीं करता ASEAN, ASEAN China summit, ASEAN US summit, तो मतलब हर एक जो आपके हेड होते हैं सबको बुला के, ये जितने भी आपके ASEAN वाले हैं वो बुलाते हैं अपने आशियाने में कि आओ आके बैठ के बात करते हैं। और फिर क्या करते हैं, बहुत सारी चीजें डिस्कस करते हैं, चाहे वो एनर्जी के लिए हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी के लिए हो, चाहे वो आपके इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए हो। तो मोदी जी भी जानते हैं कि ये चीजें बहुत जरूरी है हमारे देश के लिए, हम वहां ज्यादा से ज्यादा अपना एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ये सारी चीजें हमारे एक्सपोर्ट को काफी बढ़ावा देती हैं। जैसे कि आपको पता है अगर वर्ल्ड में हम देखें सबसे ज्यादा पैसा किस चीज में आता है तो वो आता है वेपन में। वेपन जब हम बेचते हैं, हथियार बेचते हैं तो बहुत सारा पैसा आता है एक साथ। तो इंडिया ने भी सोचा कि भाई यूएस है आपका, जर्मनी, फ्रांस, ये तो बहुत टाइम से बेच रहे हैं, हम भी क्यों ना बेचना चालू करें। तो हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हमारा ब्रह्मोस, ब्रह्मोस मिसाइल है हमारे पास। तो हम इनके पास गए, बढ़िया बात बातचीत करी, इनको अपने लपेटे में लिया और बताया कि आप खरीदो हमारा ब्रह्मोस, हम सस्ता भी दे देंगे, बहुत अच्छा है। तो अब इनमें से कुछ कंट्रीज स्पेशली जैसे फिलीपींस वगैरह है, वो इंटरेस्टेड हैं काफी ब्रह्मोस खरीदने में। तो ऐसा ही है, मतलब मोदी जी ऐसे ही नहीं घूम रहे हैं कहीं भी, वो अपना एक एजेंडा लेके जाते हैं कि भाई इस बार तो ब्रह्मोस चिपका के आना ही है इसको, है ना। और कोई भी ऑफेंसिव नहीं होगा, मैं सिर्फ ये आपको याद कराने और ऐसे बात करने की उससे बोल रही हूँ। ये सारी लैंग्वेज है ना, चिपकाना और ये सारी चीजें, आप भी समझ रहे हैं कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रही हूँ। हमारे मोदी जी गए और उनके इतने ज्यादा टाइज की वजह से ही इतना ज्यादा कनेक्टिविटी जो है, बार बार जाना, मिलना, उनसे बात करना, कम्युनिकेशन अच्छा रखना, इसकी वजह से ही है कि आपके ASEAN देश जो हैं वो इंडिया के एक्सपोर्ट में काफी मदद कर रहे हैं, है ना। तो हम इनको ब्रह्मोस जो है वो मिसाइल बेच रहे हैं, तो इसलिए आपका ASEAN इंडिया समिट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। 2024 मतलब 23 में जैसे ही आपका ASEAN समिट होता है, फिर उसके साथ ही साथ हमारा ASEAN इंडिया समिट भी होता है वहीं जकार्ता में ही, ठीक है। यहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी गए थे 7 सितंबर 2023 जकार्ता में ही। ये 20वां ASEAN इंडिया समिट था, सोचिए 20वां है, हम 20 बार मिल चुके हैं इनसे, 20वां ASEAN इंडिया समिट। साथ ही साथ यहाँ पे 18वां नंबर का जो ईस्ट एशिया समिट चल रहा था, मोदी जी ने उसमें भी पार्टिसिपेट किया। आपको पता है इंडिया भी शामिल है, है ना, 18 मेंबर्स में से, तो ये भी चल रहा था, उसमें भी पार्टिसिपेट किया, ये जकार्ता में ही चल रहा था। तो 2023 में हम इंडिया सम, ASEAN इंडिया समिट में, फिर ईस्ट एशिया समिट, सब में पार्टिसिपेट गए मोदी जी, उन्होंने किया। फिर मोदी जी ने क्या किया, 12 उन्होंने प्रेजेंट किया 12 पॉइंट का प्रपोजल। मैंने यहाँ पे मेन मेन रखा है, जैसे कि यहाँ पे हमें एक मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी और इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाना है। आपको भी पता है चाइना भी कॉरिडोर के पीछे पड़ा है, इंडिया भी, मतलब जहां भी जाता है, जैसे G-20 में ही, तो आपके G-20 में उसने क्या किया, एक इंडिया, मिडिल ईस्ट और आपका यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर की बनाने की बात करी है। सेम ऐसे ही ASEAN वाले में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए हमने क्या यहाँ पे साउथ ईस्ट एशिया, फिर इंडिया, फिर वेस्ट एशिया और फिर यूरोप, मतलब हम इंडिया को साउथ ईस्ट एशिया से लेके फिर वेस्ट एशिया और यूरोप तक कनेक्ट करने की बात कर रहे हैं, जिससे व्यापार बहुत अच्छा हो, टूरिज्म, पर्यटन बहुत अच्छा हो, हम यहाँ से चले वहां पहुंचे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारी चीजें ऑफर्ड की इंडिया ने। उसके अलावा इंडिया डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, जो हमारा डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे कि हम पेटीएम आपका यूपीआई जो यूज कर रहे हैं, भीम पे जो यूज कर रहे हैं, तो कितना ज्यादा लेवल पे हमारे भारत में यूज हो रहा है यूपीआई वगैरह। तो हमने उनको भी बोला कि आप ऑफ, मतलब हमने ऑफर दिया कि आप यूज कर सकते हो इंडिया का पब्लिक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, ठीक है। उसके अलावा also emphasize the need of complete review of ASEAN India आपका एफटीए। एफटीए क्या था, हमने पढ़ा है विदेशी व्यापार नीति में, ये है आपका free trade agreement, free trade agreement, ठीक है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की हमने बात करी कि भाई जो थोड़ा बहुत बचा हुआ है उसको कंप्लीट करो, जैसे हमारा और उनका मतलब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट चालू हो जाए। तो ये एफटीए की बात कर रहे हैं हम ASEAN के साथ, ये याद रखिएगा A I T I G A, ये आपका नाम होगा ASEAN और इंडिया के फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का। मैंने बताया ना अलग अलग नाम होते हैं, तो इसका A I T I G A होगा, ठीक है।
एईटीगा जो भी आप चाहें। फिर announce renewal of support to economic and research institute of ASEAN and East Asia, ARIA जो है, इरिया या अरिया जो भी आप पढ़ना चाहें, तो इरिया में हमने अपना असिस्टेंट अनाउंस किया, फिर से हमने सपोर्ट किया अनाउंस, जो कि इकोनॉमिक और रिसर्च इंस्टीट्यूट है ASEAN और ईस्ट एशिया का। क्योंकि हर एक यूनिवर्सिटी को आप जानते हैं, हर एक कॉलेज को सपोर्ट चाहिए होता है, तो हम फाइनेंशियल सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पे। तो हमने क्या किया, renewal of support to economic and research institute of ASEAN and East Asia. तो हम इसके लिए भी एजुकेशन और रिसर्च के लिए भी सपोर्ट कर रहे हैं। उसके अलावा हमने बोला एफटीए पे काम कर लेते हैं ना, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे काम कर लेते हैं। उसके अलावा इंटरनेशनल सोलर अलायंस हमने ही बनाया है, हम पूरे वर्ल्ड में बिल्कुल इसके लिए सपोर्ट ले रहे हैं सबका। तो international solar alliance, CDRI coalition for disaster resilient infrastructure, आपको पता है डिजास्टर मैनेजमेंट की बात करें तो हम क्या कर रहे हैं, डिजास्टर रिजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपका प्रतिरोधी बुनियादी, आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचा है, उसके लिए गठबंधन की बात कर रहे हैं। फिर लाइफ मिशन है आपका, मैंने आपको बताया कि लाइफ मिशन G20 में हमने लॉन्च किया था, तो लाइफ मिशन में हमने उनका सपोर्ट मांगा कि सपोर्ट करिए। उसके अलावा आपका ओसो वोग, O S O W O G, one sun one world और वन ग्रिड, इस पर भी हम बात कर रहे हैं। तो आपको पता है कि ये भी हमारा ही, मोदी जी का ही प्लान है ना, one earth one world one grid की बात कर रहे हैं। उसके अलावा हम लाइफ की बात कर रहे हैं, उसके अलावा इंटरनेशनल सोलर अलायंस, CDRI, सारे के सारे हमारे ही कॉन्सेप्ट है और हम वर्ल्ड लेवल पे क्या ले रहे हैं, इसके लिए सपोर्ट ले रहे हैं, ठीक है। तो ये मोदी जी ने बात करी जब वो उन्होंने ASEAN इंडिया समिट में पार्टिसिपेट किया लास्ट ईयर 2023 में। तो I hope आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। यहाँ पे जब हमने ASEAN के बारे में पढ़ा तो एक तो हमने देखा यहाँ पे हेडक्वार्टर, स्टैब्लिशमेंट ईयर कब है, है ना, जकार्ता, ये हो गया आपका जकार्ता, ये हो गया 1967। फिर आपने देखा अलग-अलग मेंबर्स है, इसका सचिवालय सेक्रेटेरिएट कहाँ पे है, सचिवालय तो ये भी आपके कहाँ पे है, जकार्ता में ही है। फिर उसके अलावा हमने देखा मेंबर्स कितने हैं, तो शुरू में 5 थे, प्लस फिर 5 हो गए, 2 ऑब्जर्वर हैं आपका पापुआ न्यू गिनी और ईस्ट तिमोर, उसके अलावा 2 ऑब्जर्वर, ठीक है, पर्यवेक्षक हैं। उसके अलावा आपके अलग-अलग हैं, जैसे ASEAN प्लस 3 है। ये याद रखिएगा कि ASEAN ने अलग-अलग लोगों के साथ कांटेक्ट बना रखा है कि तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम्हारे साथ एक ग्रुप बना लेंगे। ASEAN प्लस 3, यहाँ पे चीन है, जापान है, साउथ कोरिया है। फिर ASEAN के साथ एक हमने बना रखा है regional ARF regional forum है, जिसमें कितने हैं, 27 लोग हैं। एक आपका ईस्ट एशिया समिट है जिसमें कि आपके 18 लोग हैं, है ना, यूएसए भी है, चीन भी है, रशिया भी है, इंडिया भी है, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, सारे के सारे हैं। ये 18 लोग हो गए इसमें। इंडिया और ASEAN का अलग से समिट होता है, वो इस बार का कौन सा था, ट्वेंटियथ था।
2023 में कहाँ हुआ था? 2023 में कहाँ हुआ था ASEAN समिट? ये हुआ था जकार्ता इंडोनेशिया में। 2024 में कहाँ होगा? तो याद रखिएगा 2024 में कहाँ होगा? लाओस में, लाओस पीडीआर, ठीक है, तो लाओस में होगा। तो ये सारी चीजें मेन थी ASEAN से संबंधित। I hope आपको हर एक चीज अच्छे से समझ में आई होगी। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट या मैसेज करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।